हेलो गाइज, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चहेते online institute target with Alok में। फ्रेंड्स, खंड शिक्षा अधिकारी की परीक्षा बिल्कुल नज़दीक है और इसी को ध्यान में रखते हुए संस्थान द्वारा मैराथन क्लास का आयोजन हो रहा है और इस मैराथन क्लास के द्वारा आपके पूरे सिलेबस को कवर कराने का प्रयास किया जाएगा। और इस मैराथन क्लास में आपको जो भी क्वेश्चन मिलेंगे वो क्वेश्चंस बिल्कुल परीक्षा के लिए संभावित होंगे। अगर इन प्रश्नों को आप बहुत ही सावधानी से अच्छे से पढ़ेंगे तो आपका सिलेबस लगभग साठ लगभग अस्सी परसेंट कवर हो जाएगा। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं, देखते हैं कि हम कैसे इन क्वेश्चन को आसानी से पढ़ें। और हाँ, पढ़ते वक्त आप इन प्रश्नों को अच्छी तरह से नोट करते रहिएगा, या हमारे आपके बीच कुछ ऐसी बातें होंगी जिनको ओरल आपको ऐसे ही समझना पड़ेगा, क्योंकि एग्जाम बहुत नज़दीक है, बहुत समय आपके पास नहीं है दोस्तों। इसीलिए संस्थान के द्वारा मैराथन क्लास के जरिए आपके सिलेबस को कवर कराने का प्रयास किया जा रहा है। और ध्यान देना, यहाँ जो आप क्वेश्चन पढ़ेंगे वो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो आइए हम क्लास को शुरू करते हैं। तो जैसा कि आपका पहला क्वेश्चन बिल्कुल आपके स्क्रीन पर है। और दोस्तों पहला क्वेश्चन क्या है कि कोशिका भित्ति किसमें उपस्थित रहती है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। जैसा कि पहला प्रश्न जो है वो साइटोलॉजी से लिया गया है कि कोशिका भित्ति किसमें उपस्थित रहती है। तो ध्यान देना, हम लोग ये जानते हैं, ये सोचते हैं कि सेल वाल केवल प्लांट सेल में ही सेल वाल होती है, लेकिन ध्यान रहे आपको जानना बहुत आवश्यक है कि प्लांट के प्लांट के अलावा भी ऐसे बहुत सारे जीव हैं, सजीव हैं जिनकी कोशिकाओं में एक विशेष प्रकार का आवरण होता है जिसको कोशिका भित्ति और सेल वाल कहते हैं। तो आइए हम देखते हैं कि कोशिका भित्ति किन में होता है। अब जो आपका उत्तर दिया गया है इस प्रश्न का, ए है जीवाणु, बी है कवक, सी है शैवाल या डी है इनमें से सभी। तो कोशिका भित्ति किन में उपस्थित रहती है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। देखिए इसको इसको याद करने के लिए मेरे पास बहुत ही शानदार तरीका है। अगर इस तरीके को आप देख लेंगे जल्दी भूल नहीं पाएंगे। दोस्तों जैसे जो पंजाबी लोग होते हैं वो अपने भाई को पाजी कहते हैं। पाजी का मतलब होता है बड़ा भाई, है ना, पाजी कहते हैं। अगर मान लीजिए पाजी जो है, पाजी का नाम सैक हो तो उसे क्या कहा जाएगा? उसे कहा जाएगा सैक पाजी, सैक पाजी। अब इसी ट्रिक के द्वारा हम समझेंगे कि कहां कहां किन किन जीव में कोशिका भित्ति होती है। देखिए अगर सा की बात की जाए, यहाँ स है तो स का मतलब होता है शैवाल। शैवाल को हम काई या एल्गी भी बोल सकते हैं। और फिर का शब्द आया हुआ है तो का से क्या होता है? का से होता है कवक, यानी कि फंजाई, इसको फंगस कहते हैं या कवक को फफूंदी भी कहते हैं। और उसके बाद है प, तो प से होता है पादप यानी कि पौधा।
तो पा से क्या होता है? पादप यानी कि पौधा, और जी से होता है जीवाणु। जी से क्या होता है? जीवाणु। यानी आपने देखा यहां पर लिखा गया है शैवाल, कवक, पादप और जीवाणु। ध्यान दीजिएगा इन चारों की कोशिकाओं में कोशिका भित्ति होती है, सेल वॉल पाई जाती है। अब रहा सवाल, यहां से एक क्वेश्चन और बनता है कि शैवाल की कोशिका भित्ति किस चीज की बनी होती है या कवक की कोशिका किस चीज की बनी होती है, ऐसे क्वेश्चन आते हैं। तो फिलहाल के लिए जो हमारा प्रश्न है इसका उत्तर क्या हो सकता है, कोशिका भित्ति किसमें उपस्थित है? तो आपने देखा आपका जो ऑप्शन नंबर ये ए वाला है जीवाणु, इसमें भी पाई जाती है, और उसके बाद कवक, तो कवक में भी पाई जाती है, और इसके अलावा शैवाल यानी कि एल्गी, तो इसमें भी पाई जाती है कोशिका भित्ति। तो कहने का मतलब यह है कि तीनों की कोशिकाओं में कोशिका भित्ति होती है। तो आपका जो उत्तर सही होगा वो हो जाएगा डी। अगर हम देखें कि शैवाल की कोशिका भित्ति किस चीज की बनी होती है, तो ध्यान देना यहां पर पौधे और कवक, पौधे और शैवाल की कोशिका भित्ति एक विशेष प्रकार के पॉलीसेकेराइड से बनी होती है, एक विशेष प्रकार के कार्बोहाइड्रेट से बनी होती है जिसका नाम है सेल्यूलोज। क्योंकि परीक्षाओं में ऐसे प्रश्न निरंतर पूछे गए हैं, ठीक है ना। तो सेल्यूलोज एक पॉलीसेकेराइड कार्बोहाइड्रेट है जिससे शैवाल और पौधे की कोशिका भित्ति निर्मित होती है। अब बचा हुआ कवक है, तो ध्यान देना दोस्तों, कवक की कोशिका भित्ति एक विशेष प्रकार के प्रोटीन द्वारा निर्मित है जिसका नाम है काइटिन। तो काइटिन प्रोटीन से कवक की सेल की सेलवाल बनती है। और उसके बाद है जीवाणु, तो ध्यान देना क्वेश्चन आ चुका है, जीवाणु की कोशिका भित्ति पेप्टिडोग्लाइकॉन। तो जीवाणु की कोशिका भित्ति पेप्टिडोग्लाइकॉन की बनी होती है। ध्यान देना, इस एक प्रश्न से आपने बहुत कुछ देख लिया है, यानी कि इन सब में कोशिका भित्तियां होती हैं और इनकी कोशिका भित्ति सेलुलोज की, किसी की काइटिन से, इन सब से बनी होती है, ठीक है ना। तो दिए गए प्रश्न के अनुसार उत्तर आपका डी सही होगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न हमारा कौन सा है। क्लियर? तो दोस्तों देखते हैं अगला प्रश्न हमारा कौन सा है। निम्नलिखित में से गुरुत्वीय त्वरण का मान होता है। ठीक, गुरुत्वीय त्वरण का मान क्या होता है, ये बहुत ही शानदार प्रश्न है, परीक्षा में बिल्कुल आ सकता है कि क्वेश्चन दिया हुआ है निम्नलिखित में से गुरुत्वीय त्वरण का मान कितना होता है। जो पहला आपका उत्तर है नौ दशमलव आठ एक मीटर प्रति second square, option number B है ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर प्रति सेकंड। उसके बाद दोस्तों ऑप्शन दिया गया है six point six seven into ten to the power minus eleven newton metre square per kilogram square, या ऑप्शन डी दिया गया है three into ten to the power eight metre per second square.
तो सबसे पहली बात हमको जानना पड़ेगा कि गुरुत्वीय त्वरण होता क्या है दोस्तों। तो ध्यान देना कि पृथ्वी प्रत्येक वस्तु को अपनी ओर आकर्षित करती है, ठीक है ना। जैसे मान लीजिए पृथ्वी है, ये पृथ्वी क्या करती है, ये कोई वस्तु हो गई, कोई भी वस्तु है एम द्रव्यमान की, तो पृथ्वी क्या करती है, हर वस्तु को अपनी ओर आकर्षित करती है, ठीक है ना। और जब कोई वस्तु ऊंचाई से पृथ्वी पर गिरता है तो जैसे जैसे वह वस्तु पृथ्वी के केंद्र की ओर आता है उस वस्तु का वेग लगातार बदलता रहता है, बढ़ता रहता है, और यानी कि उस वस्तु के वेग में परिवर्तन होता है, अर्थात उस वस्तु के वेग में त्वरण उत्पन्न होता है और यह त्वरण पृथ्वी के गुरुत्व बल के कारण उत्पन्न होता है, इसलिए वह उस त्वरण को हम क्या कहते हैं, गुरुत्वीय त्वरण कहते हैं। तो प्रश्न क्या है, प्रश्न यहाँ पर यह दिया गया है कि गुरुत्वीय त्वरण का मान कितना होता है, कितने त्वरण से वस्तु को पृथ्वी अपनी ओर आकर्षित करती है, यही क्वेश्चन दिया गया है। तो दोस्तों ध्यान देना, यहाँ पर यहाँ पर जो पहला आपका उत्तर है ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा गुरुत्वीय त्वरण यानी स्मॉल जी, इसे हम कहते हैं गुरुत्वीय त्वरण का मान स्मॉल जी, क्वेश्चन आया हुआ है। और यहां जो अगला आपका उत्तर दिया गया है बी, ग्यारह पॉइंट दो किलोमीटर पर सेकंड स्क्वायर। दोस्तों एक ऐसा वेग होता है जिसको हम पलायन वेग कहते हैं। अगर पलायन वेग से किसी वस्तु को हम ऊपर फेंकें तो वस्तु क्या करेगी, पृथ्वी के गुरुत्वीय क्षेत्र को पार करके अंतरिक्ष में चली जाएगी और वापस नहीं आएगी। जैसे अगर हम किसी वस्तु को ऊंचाई पर फेंकते हैं तो वह ऊंचाई से वस्तु एक निश्चित ऊंचाई से धरती पर आती है, फिर फेंकते हैं फिर आती है। लेकिन एक ऐसा वेग भी होता है जिस वेग से अगर हम किसी वस्तु को ऊंचाई पर फेंकें तो वह पृथ्वी के गुरुत्वीय क्षेत्र को पार करके अंतरिक्ष में चली जाती है और वापस नहीं आती, ठीक है ना। जैसे मान लीजिए पृथ्वी हो गई, अब तो पृथ्वी के चारों तरफ क्या होता है, आ, ये हो गया अर्थ दोस्तों, तो अर्थ के चारों ओर इसका एक गुरुत्वीय क्षेत्र होता है, ग्रेविटेशनल एरिया होता है। अगर इस एरिया में कोई भी वस्तु रहेगी तो पृथ्वी उस वस्तु को अपनी ओर आकर्षित कर लेगी। लेकिन एक ऐसा वेग, एक ऐसा वेग जिससे किसी वस्तु को पृथ्वी से ऊपर फेंकने पर वह वस्तु पृथ्वी के इस गुरुत्वीय क्षेत्र को पार करके अंतरिक्ष में चली जाती है, और जिस वेग से हम वस्तु को पृथ्वी के तल से ऊपर फेंकते हैं उस वेग को हम क्या कहते हैं, पलायन वेग कहते हैं। क्या कहते हैं, पलायन वेग कहते हैं, एस्केप वेलोसिटी कहते हैं, ठीक। और दोस्तों ये तो हो गया आपका गुरुत्वीय त्वरण। अब ध्यान देना, यहां पर एक पॉइंट और दिया है कि six point six seven into ten to the power minus eleven. देखिए यह भी एक इंपॉर्टेंट चीज है, कोई क्वेश्चन यहां से ही बन जाता है। तो ये है क्या, तो ध्यान देना, हम लोग पढ़ते हैं गुरुत्वाकर्षण। तो गुरुत्वाकर्षण दोस्तों क्या होता है, ये होता है गुरुत्वाकर्षण बल F बराबर capital G M one M two upon R square. ठीक है, क्या होता है? ये होता है गुरुत्वाकर्षण बल का इक्वेशन, यही होता है F बराबर capital G M one M two upon R square. यहां जो F है ये गुरुत्वाकर्षण बल है और यहाँ जो G है ये गुरुत्वाकर्षण स्थिरांक है। इसको हम कहते हैं यूनिवर्सल ग्रेविटेशन कांस्टेंट, यानी कि जो कैपिटल G होता है ये कभी चेंज नहीं होता है, है ना। मान मान लिया कि दो पिंड है एम वन और एम टू, दोनों के बीच की दूरी क्या है आर, ठीक है। तो किन्हीं दो पिंडों के बीच कार्य करने वाला गुरुत्वाकर्षण बल उन दोनों पिंडों के गुणनफल के समानुपाती और उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो यही जो कैपिटल G दोस्तों, इसको हम कहते हैं गुरुत्वाकर्षण स्थिरांक, यूनिवर्सली ग्रेविटेशनल कांस्टेंट। इसकी वैल्यू पूछता है तो ध्यान देना यही कैपिटल G की वैल्यू है। इसको हम कहते हैं गुरुत्वाकर्षण स्थिरांक, यूनिवर्सली ग्रेविटेशन कांस्टेंट, इसको हम कहते हैं गुरुत्वाकर्षण स्थिरांक कहते हैं। इस बात का ध्यान देना, प्रश्न कई बार पूछा गया है, बिल्कुल संभावित भी है। जो अगला आपका उत्तर है वो three three into ten to the power eight metre per second. तो ध्यान देना ये है प्रकाश का वेग। ये क्या है? ये प्रकाश का वेग है निर्वात में, ठीक है ना। प्रकाश का वेग सबसे पहले किसने ज्ञात किया था? रोमर ने ज्ञात किया था। और ध्यान देना प्रकाश का वेग सबसे अधिक कहाँ होता है? निर्वात में। निर्वात क्या है? जहां पर कोई भी माध्यम नहीं होता उसको हम निर्वात कहते हैं, वैक्यूम कहते हैं। प्रश्न बन सकता है कि निर्वात में प्रकाश की चाल कितनी होती है, तो ध्यान देना निर्वात में प्रकाश की चाल तीन गुणे दस घाते आठ मीटर प्रति सेकंड होती है। फिलहाल इस प्रश्न के अनुसार जो आपका सही उत्तर होगा वो क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा ए। और उसके बाद भी यहाँ पर बी ऑप्शन क्या है? ये पलायन वेग का मान है और ये गुरुत्वाकर्षण स्थिरांक का मान है और ये प्रकाश का वेग है निर्वात में। इन सारे पॉइंट्स को आप अच्छी तरह से नोट कर लीजिएगा, सब इंपॉर्टेंट है। अब दोस्तों हम इसी क्रम में हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हमारा अगला प्रश्न कौन सा है। अब अगला प्रश्न हमारा है कि सीवी रमन को किस प्रयोग के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो सीवी रमन को किस प्रयोग के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था? बहुत ही शानदार प्रश्न है, ठीक है ना। तो गुरुत्वा किस जो है नियम के लिए इनको नोबेल अवार्ड दिया गया था? जैसा कि आपका उत्तर दिया गया है, रमन प्रभाव, प्रकाश का अपवर्तन, प्रकाश का प्रकीर्णन, प्रकाश वैद्युत प्रभाव। ठीक है दोस्तों, हुआ यह था कि जब रमन साहब ने रमन प्रभाव दिया था तो रमन प्रभाव देने के बाद इनको बुलाया गया था रॉयल सोसाइटी ब्रिटेन में एक अवार्ड के लिए, ठीक है ना। ये पुरस्कार लेने के लिए जा रहे थे रमन प्रभाव की खोज के लिए, रॉयल सोसाइटी ब्रिटेन। तो जब ये पानी की जहाज से जा रहे थे तो इन्होंने पानी का रंग देखा तो उस आ, समुद्र के जल का रंग इनको आ, कुछ से नीला दिखाई पड़ा। तो इन्होंने सोचा कि जो जल होता है वो तो रंगहीन होता है, गंधहीन होता है और स्वादहीन होता है, तो ये समुद्र का रंग जो है, जल का रंग नीला क्यों है? और ये सिद्ध करने के लिए दोस्तों ये जब ब्रिटेन गए, वहां से रॉयल सोसाइटी से पुरस्कार लेकर के वापस आते हैं तो इन्होंने अपनी खोज प्रारंभ कर दी कि आखिर जल का रंग नीला क्यों दिखाई दिया। तो इन्होंने एक खोज करी जिसका नाम था प्रकाश का प्रकीर्णन, जिसको हम कहते हैं स्कैटरिंग ऑफ लाइट। क्लियर? ये क्या होता है? ये होता है scattering of light, scattering of light इसको कहते हैं प्रकाश का प्रकीर्णन। तो ध्यान देना, प्रकीर्णन का मतलब क्या होता है? फैलना, बिखरना, है ना। तो जब इन्होंने बताया कि जब प्रकाश किसी ऐसे माध्यम में संचरण करता है जहां धूल, धुएं तथा गैसों के सूक्ष्म कण होते हैं, तो होता यह है कि प्रकाश इन कणों पर पड़ने के बाद सब दिशाओं में परावर्तित हो जाता है और इसी घटना को प्रकाश का प्रकीर्णन कहते हैं। यानी कि जब प्रकाश किसी ऐसे माध्यम में संचरण करता है जहां पर बहुत सारी गैसें हैं, धूल के कण हो, धुएं के कण हो, तो प्रकाश क्या होता है, उन कणों पर पड़ने के बाद सभी दिशाओं में फैल जाता है, बिखर जाता है। इसी घटना को इन्होंने प्रकाश का प्रकीर्णन कहा, क्योंकि जब प्रकाश अंतरिक्ष से यानी सूरज जब आता है तो सबसे पहले वहां स्पेस रहता है, अंतरिक्ष होता है, तो वहां प्रकाश सीधी रेखा में चलता है, straight line like a bullet, ठीक है ना। लेकिन जब प्रकाश माध्यम में पहुंचता है तो माध्यम के कणों पर पड़ने के बाद सब दिशाओं में फैल जाता है और इसी घटना को उन्होंने क्या कहा, प्रकाश का प्रकीर्णन। तो जिस रंग की तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होती है उसका प्रकीर्णन क्या होता है, सबसे कम होता है। तो ध्यान देना, विबग्योर में कुल सात रंग होते हैं, विबग्योर में कुल सात रंग होते हैं, जिसमें जो वायलेट है इसकी तरंग दैर्ध्य सबसे कम होती है, यानी कि इसका प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है, सबसे अधिक प्रकीर्णन, सबसे अधिक बिखरना होता है। यही रेड जो होता है, रेड की वेवलेंथ सबसे अधिक होती है, इसलिए सबसे कम बिखरता है और दूर से स्पष्ट दिखाई पड़ जाता है। आकाश का रंग नीला क्यों है? क्योंकि इन रंगों का प्रकीर्णन फैलाव सबसे अधिक होता है। ट्रैफिक सिग्नल में लाल रंग का प्रयोग क्यों करते हैं? क्योंकि लाल रंग का प्रकीर्णन सबसे कम होता है और वह दूर से ही स्पष्ट दिखाई पड़ जाता है। ठीक है, तो दोस्तों इसी घटना के लिए रमन साहब को नोबेल पुरस्कार दिया गया था उन्नीस सौ तीस के आसपास। ध्यान देना, प्रकाश के प्रकीर्णन की खोज के लिए। यहाँ कुछ ऑप्शन और दिए गए हैं। आ, ये ऑप्शन कौन से दोस्तों हैं? ये ऑप्शन है, आ, पहले मैं कुछ प्रकीर्णन पर कुछ उदाहरण बता दूं आपको।
कि आकाश का रंग नीला होना, ठीक है ना, या फिर सूर्योदय एवं सूर्यास्त के समय सूर्य का लाल दिखाई देना, खतरे के निशान में या ट्रैफिक सिग्नल में लाल रंग का प्रयोग करना, ये सब प्रकीर्णन की घटना के कारण ही होता है। इस बात का ध्यान दीजिएगा। आगे दिया है प्रकाश का अपवर्तन। तो दोस्तों प्रकाश के अपवर्तन को हम आ, स्नेल का नियम भी कहते हैं। इसे स्नेल साहब ने प्रस्तुत किया था। और प्रकाश के अपवर्तन की बहुत सारी घटनाएं हैं, आ, जैसे कि क्वेश्चन बनता है तारों का टिमटिमाना किसका उदाहरण है, तो विशेष रूप से ध्यान देना आप लोग, तारों का टिमटिमाना प्रकाश के अपवर्तन का ही उदाहरण है। और किसी भी मछली जब कोई तालाब में तैरती है तो मछली अपनी वास्तविक गहराई से कुछ ऊपर दिखाई देती है, यह भी प्रकाश के अपवर्तन का ही उदाहरण है। या जब हम कोई छड़ किसी पानी भरी बाल्टी में डालते हैं तो छड़ टेढ़ी दिखाई देती है, यह भी प्रकाश के अपवर्तन का ही उदाहरण है। या जल में डूबी हुई उंगली टेढ़ी दिखाई देती है, या स्वच्छ जल के तालाब का अपनी वास्तविक गहराई से कम गहरा दिखाई देना, ये सभी प्रकाश का अपवर्तन होता है। और एक पॉइंट यहां पर दोस्तों और, प्रकाश वैद्युत प्रभाव, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, इस सिद्धांत के लिए आइंस्टीन साहब को नोबेल दिया गया था, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। इस सिद्धांत के लिए आइंस्टीन साहब को नोबेल दिया गया था प्रकाश वैद्युत प्रभाव के लिए। उसके बाद प्रकाश के प्रकीर्णन के लिए रमन साहब को नोबेल दिया गया था। और दोस्तों प्रकाश का अपवर्तन किसने प्रस्तुत किया था, तो इसे स्नेल ने प्रस्तुत किया था और उन्नीस सौ बाईस में रमन प्रभाव आया था, ठीक है ना। तो यहां जो सही उत्तर होगा आपका सी हो जाएगा, प्रकाश के प्रकीर्णन के लिए। आगे दोस्तों आगे दिया है आ, गैस से ठोस में परिवर्तन की क्रिया क्या कहलाती है। उत्तर ये पहले ध्यान से आप लोग सुन लीजिए, गैस से ठोस यानी कि गैस टू सॉलिड, गैस से ठोस में परिवर्तन की क्रिया क्या कहलाती है? ऊर्ध्वपातन यानी सब्लिमेशन, संघनन यानी कि कंडेंसेशन, या वाष्पन यानी दोस्तों वेपोराइजेशन, या फिर दृढ़ीकरण जिसको कहते हैं कंसोलिडेशन, ठीक है ना, इसे कहते हैं कंसोलिडेशन। ये आपका जो प्रश्न है दोस्तों, तो ये हो, इसमें सही उत्तर क्या हो जाएगा? आइए देखते हैं कि गैस से ठोस में, चूंकि हम पढ़ते हैं कि कपूर का जलना, जब कपूर जलता है तो ठोस से गैस में होता है, लेकिन यहां क्या दिया हुआ है, गैस से ठोस में परिवर्तन की क्रिया क्या कहलाती है। देखिए अगर हम इसे देखें तो बहुत ही आसान दोस्तों होता है, और ये होता कैसे है, जैसे कुछ पॉइंट्स हम यहां लिख लेते हैं, वो पॉइंट्स कौन कौन से हैं, यहां लिख लिया हमने ठोस यानी कि सॉलिड, ये हो गया सॉलिड, और यहां लिख लिया हमने लिक्विड यानी कि द्रव, और ये हो गया गैस, ये हो गया गैस। तो सॉलिड, लिक्विड एंड गैस। तो सबसे पहला पॉइंट दोस्तों उसमें क्या बनता है, देखिए लिक्विड टू सॉलिड, ठीक है, or solid to liquid, clear. Liquid to gas or gas to liquid. यहां एरो का बहुत ही अच्छी तरह से आप ध्यान दीजिएगा, or solid to gas or gas to solid. सारे पॉइंट्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहां से एग्जांपल अच्छी तरह से पूछता है। इसको हम कहते हैं चेंज इन स्टेज, यानी कि अवस्था में परिवर्तन। तो अवस्था में परिवर्तन क्या होता है, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है ना। तो अवस्था में परिवर्तन क्या है या चेंज इन स्टेज क्या क्या होता है, कैसे कैसे पॉइंट्स बन सकते हैं। तो सबसे पहले द्रव का ठोस में बदलना। कोई लिक्विड है वो सॉलिड में कन्वर्ट हो रहा है, इसको हम क्या कहते हैं? जैसे पानी है वो बर्फ बन जा रहा है, तो इसे हम क्या कहते हैं फ्रेंड्स? उसको हम कहते हैं हिमांक। इसको हिमांक कहेंगे या इसको हम कहेंगे फ्रीजिंग पॉइंट, है ना। क्या बोलेंगे उसको? उसे हम कहेंगे फ्रीजिंग। किसी द्रव का ठोस में बदलना क्या होता है? हिमांक कहलाता है, फ्रीजिंग कहलाता है, ठीक है ना। और ये कितने पर होता है? जीरो डिग्री सेल्सियस पर। फिर सॉलिड टू लिक्विड, यानी कि किसी बर्फ का पिघल करके द्रव में बदलना, ये क्या कहलाता है? ये कहलाता है मेल्टिंग, और इसे हम कहते हैं गलनांक। ये मेल्टिंग कहलाता है अर्थात गलनांक कहलाता है, और गलनांक भी होता है जीरो डिग्री सेल्सियस पर, इसे मेल्टिंग कहते हैं। और देखिए द्रव का गैस में बदलना, यानी कोई द्रव है चाहे उबल करके या फिर ऐसे ही वाष्प में बदलना, तो दो चीजें होती हैं। एक होता है बॉइलिंग पॉइंट, जिसे हम क्वथनांक कहते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्वथनांक, ये होता है हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पर। और एक होता है वाष्पन, जिसको हम वेपोराइजेशन कहते हैं। जहां क्वथनांक के लिए, बॉइलिंग के लिए तापमान सौ डिग्री सेल्सियस आवश्यक होता है, वहीं वाष्पन के लिए कोई भी तापमान निश्चित नहीं होता। लेकिन दोनों क्रियाओं में द्रव क्या होता है? वाष्प में बदलता है। तो वाष्पन के लिए किसी भी तापमान पर वाष्पन होता है, लेकिन अगर तापमान बढ़ जाए या फिर एरिया बढ़ जाए तो वाष्पन की दर क्या होती है? बढ़ जाती है, ठीक है ना। और जो क्वथनांक है, बॉइलिंग है, ये सौ डिग्री सेल्सियस पर होता है। एंड then gas का द्रव में बदलना, जैसे जब वाष्पन होता है तो वाष्पन की घटना के बाद जो जल की बूंदें होती हैं ये वायुमंडल में जलवाष्प के रूप में रहती है, वायुमंडल में जलवाष्प के रूप में जल की बूंदें रहती है। जैसे ही तापमान बढ़ता है या हवा चलती है तो जल की बूंदें क्या होती हैं, वो द्रव में बदल जाती हैं। तो इस क्रिया को हम कहते हैं संघनन, या इसे हम कहते हैं कंडेंसेशन। और संघनन की क्रिया के बाद ही बादलों का निर्माण होता है, इस बात का ध्यान देना। क्वेश्चन बन जाए बादल कैसे बनते हैं, तो संघनन की क्रिया के बाद ही बादल बन पाते हैं। आगे ठोस से गैस में, जैसे आपने सुना होगा आयोडीन का, कपूर का या फिर मोमबत्ती का जलना। जब हम आयोडीन जलाते हैं तो क्या होता है, वो ठोस से गैस में बदलता है। वैसे कपूर भी ठोस से गैस में बदल जाता है। वैसे ही दोस्तों आपका जो है फास्फोरस भी ठोस से गैस में बदलता है। तो इस क्रिया को हम कहते हैं सब्लिमेशन, यानी इसे हम कहेंगे ऊर्ध्वपातन। तो ऊर्ध्वपातन ऐसी क्रिया है जिसमें कोई ठोस सीधा गैस में बदलता है, ना कि वो द्रव में बदलेगा। आगे है गैस से ठोस में, यही प्रश्न था आपका कि गैस से ठोस में बदलना क्या कहलाता है। तो गैस को ठोस में बदलना क्या कहलाता है, तो ध्यान देना, इसे हम कहते हैं दृढ़ीकरण, कंसोलिडेशन। और इसका उदाहरण बहुत कम लोग जानते होंगे, तो ध्यान देना, जब किसी दीपक से या किसी दिए से काजल का निर्माण होता है, जब किसी दिए से काजल का निर्माण होता है तो पहले इस दिए में क्या होता है, तेल होता है। जब ये गैस ऊपर उठता है तो दोस्तों इसी गैस से क्या होता है, काजल प्राप्त करते हैं। तो काजल कैसे होता है, ठोस अवस्था में, उसमें कार्बन होता है, लेकिन यहाँ से क्या निकलता है, गैस। तो गैस से क्या बन गया, ठोस बन गया, यानी काजल का निर्माण। ये दृढ़ीकरण का उदाहरण है और जो प्रश्न आपका यहाँ बन रहा था वो दृढ़ीकरण ही था। तो ध्यान देना, गैस से ठोस में बदलना क्या होता है, दृढ़ीकरण होता है, कंसोलिडेशन होता है। तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा इस प्रश्न का, डी, है ना। और ऊर्ध्वपातन क्या होता है, कपूर, मोमबत्ती और आयोडीन का जलना। संघनन क्या होता है, बादलों का निर्माण होना। वाष्पन दोस्तों क्या है, जल का वाष्पीकृत होकर के वायुमंडल में पहुंच जाना। और दृढ़ीकरण का मतलब होता है गैस से ठोस में बदल जाना, ठीक है ना। चलिए आगे, अगला प्रश्न, सबसे भारी धातु कौन सी है? तो बहुत ही अच्छा प्रश्न दोस्तों है कि सबसे भारी धातु कौन सी है। यहाँ पर जो पहला उत्तर है चांदी है, फिर सोना है, पारा है, ऑस्मियम है, ठीक है ना। तो सबसे भारी धातु कौन सी है, तो चांदी, सोना, पारा, ऑस्मियम। अगर हम चांदी की बात करें तो ध्यान देना ये क्या है, सर्वोत्तम चालक है। विद्युत और ऊष्मा की सर्वोत्तम चालक क्या होती है, चांदी होती है, यानी कि silver is good conductor of heat and electricity, या ऊष्मा की सर्वोत्तम चालक है या विद्युत की सर्वोत्तम चालक होती है। यही फिर दिया है सोना, तो ध्यान देना भाई इसके भी कुछ कैरेक्टर होते हैं, जैसे कि सर्वाधिक तन्य, यानी कि यह इसमें इतनी इलास्टिसिटी होती है, इतना तन्य होता है सोना कि सोने अगर एक ग्राम गोल्ड है तो एक ग्राम गोल्ड से क्या हो सकता है, एक ग्राम गोल्ड से दो सौ मीटर का तार बन सकता है, ठीक है ना। तो सबसे तन्य और आघातवर्ध, सबसे अधिक चोट सहने वाला तत्व दोस्तों क्या होता है, वो सोना होता है। अगर सोने पर हम चोट करें तो यह क्या होगा, यह भंगुर नहीं होगा, जल्दी टूटता नहीं है, बल्कि वह बहुत ही पतला हो जाता है। इसलिए मैंने कहा कि एक ग्राम सोने से दो सौ मीटर का तार बन सकता है। ध्यान देना, क्वेश्चन पूछता है कि शुद्ध सोना कितना होता है, तो चौबीस कैरेट का होता है। क्लियर। जिसमें दोस्तों इसमें क्या होता है, बीस भाग क्या होता है इसमें, इसमें बीस भाग होता है गोल्ड और चार भाग क्या होता है इसमें, चार भाग होता है कॉपर, ठीक है ना। तो शुद्ध सोना होता है चौबीस कैरेट का, जिसमें बीस भाग क्या होता है गोल्ड होता है, आ, सोना होता है, चार भाग क्या होता है कॉपर होता है। सोने को आ, मजबूत बनाने के लिए, तन्य बनाने के लिए उसमें कॉपर यानी कि तांबे का प्रयोग करते हैं। आ, सोने के नाम से कुछ कंपाउंड है, जैसे कि पूछता है कि काला सोना क्या होता है, तो हम कहते हैं कार्बन है। या दोस्तों सफेद सोना क्या होता है, तो हम कहते हैं प्लेटिनम है। या रोल्ड गोल्ड क्या होता है, तो एल्यूमिनियम और कॉपर का ये मिश्रण होता है, ठीक है ना। या कहते हैं कि बेवकूफों का सोना क्या होता है, तो दोस्तों आयरन सल्फाइड होता है, एफ ई एस टू, ध्यान देना, इसको आयरन पायराइट भी कहते हैं, इसको बेवकूफों का सोना भी कहते हैं। और भूरा सोना क्या होता है, तो ग्रेफाइट होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसको आप नोट करते रहेंगे, तो ध्यान देना सोना। दोस्तों आगे है पारा। पारे का प्रयोग कहाँ होता है, थर्मामीटर में होता है पारे का प्रयोग, और इसका प्रयोग बैरोमीटर में भी होता है। और पारा क्या है, द्रव धातु है, यानी ऐसी धातु जो द्रव अवस्था में प्राप्त है। ये क्या है, द्रव धातु तत्व है। ध्यान देना, ऐसा धातु जो द्रव अवस्था में प्राप्त है। इसी प्रकार से गैलियम भी होता है, हालांकि गैलियम ऐसा तत्व है, ऐसी धातु है जो कमरे के तापमान पर द्रव अवस्था में पाई जाती है। और यहाँ पारा क्या है, पारा द्रव धातु तत्व है, ठीक है ना। अब आगे है ऑस्मियम। तो दोस्तों सबसे भारी धातु यही है। तो सबसे भारी धातु तत्व क्या है दोस्तों? ऑस्मियम है। और ध्यान देना सबसे अधिक घनत्व किसका होता है? ऑस्मियम का ही होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो यहाँ जो उत्तर दिया गया है इसमें डी आपका उत्तर सही होगा। सबसे भारी धातु कौन सी? तो सबसे भारी धातु ऑस्मियम होती है। बाकी चांदी सबसे अधिक चालक होती है, सोना सर्वाधिक तन्य और आघातवर्ध होता है, पारा द्रव धातु तत्व है, और सबसे भारी सबसे अधिक घनत्व वाला तत्व क्या है? वो है ऑस्मियम। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। आगे क्वेश्चन दिया गया है कि धोने का सोडा, क्लियर, धावन सोडा क्या होता है? क्लियर, यहां पे धोने का सोडा क्या है, जिसको हम कहते हैं वॉशिंग सोडा। तो जो आपका आंसर दिया गया है कैल्शियम कार्बोनेट है ना, C A C O three. क्या दिया गया है? Calcium carbonate C A C O three. और दोस्तों फिर दिया गया है मैग्नीशियम कार्बोनेट, ठीक है ना, M G C O three, और मैग्नीशियम सोडियम कार्बोनेट ये है आपका N A two C O three, और potassium carbonate K C O three. तो क्वेश्चन क्या है कि धावन सोडा यानी कि वॉशिंग सोडा किसे कहते हैं? ध्यान देना दोस्तों, ऐसे क्वेश्चंस परीक्षाओं में निरंतर पूछे गए हैं कि धोने का सोडा किसको बोलते हैं। तो ध्यान देना, sodium carbonate N A two C O three, ठीक है ना दोस्तों। होता क्या है N A two C O three, ये होता है सोडियम कार्बोनेट, और इसको हम कहते हैं धावन सोडा या इसको हम कहते हैं वॉशिंग सोडा। और वेरी इंपॉर्टेंट वैसे ही दिखा दिया गया है पोटेशियम कार्बोनेट और कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक है ना। तो दोस्तों ये सब विभिन्न प्रकार के कंपाउंड होते हैं और इसमें जो सही आपका उत्तर होगा कि धावन सोडा क्या होता है, तो आप बताओगे सोडियम कार्बोनेट। ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि आ, आ, ऐसा कौन सोडा जो खाने वाला होता है, तो खाने वाला सोडा यानी कि बेकिंग पाउडर, तो हम कहते हैं N A H C O three यानी कि सोडियम बाइकार्बोनेट होता है। या पूछता है कि टेबल सॉल्ट का फॉर्म, टेबल सॉल्ट या ब्राइन किसे कहते हैं, तो टेबल सॉल्ट या ब्राइन हम कहते हैं एन ए सी एल को, सोडियम क्लोराइड को। या दोस्तों पूछता है कि ब्लीचिंग पाउडर क्या है, C A O C L two, तो ब्लीचिंग पाउडर होता है, ये ब्राइन है, ब्राइन बोलते हैं इसको, टेबल सॉल्ट भी कहते हैं। और इसे हम कहते हैं C A O C L two, इसे हम कहते हैं ब्लीचिंग पाउडर या इसको विरंजक चूर्ण कहते हैं। और दोस्तों सोडियम कार्बोनेट क्या होता है, धावन सोडा होता है। ध्यान देना, क्वेश्चन बन सकता है कि N A O H क्या है, N A O H क्या है, इसको हम कहते हैं कास्टिक सोडा, ठीक है ना। ये क्या होता है, कास्टिक सोडा होता है N A O H। तो ऐसे क्वेश्चंस बराबर परीक्षा में पूछे गए हैं। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, सोडियम कार्बोनेट। तो सोडियम कार्बोनेट क्या होता है, ये धोने का सोडा है, धावन सोडा है, वॉशिंग सोडा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? ठीक है ना, यानी कि कौन सा सही सुमेलित नहीं है। फूलों की खेती फ्लोरिकल्चर होता है भी, तो फूलों की खेती फ्लोरिकल्चर है। फसलों की खेती एग्रोनॉमी, यानी एग्रोनॉमी क्या है, फसलों की खेती। फिर दिया गया है सब्जियों की खेती हॉर्टिकल्चर, फलों की खेती पोमोलॉजी। इसमें से कौन सा सही नहीं है? तो अगर हम देखें फूलों की खेती क्या होता है, फ्लोरिकल्चर। अगर फूलों का अध्ययन बोलता है तो आप कहोगे एंथोलॉजी। एंथोलॉजी क्या होता है, फूलों का अध्ययन होता है। लेकिन यहाँ फूलों की खेती दिया गया है तो ये आपका सही है। फसलों की खेती, तो ध्यान देना एग्रोनॉमी, एग्रोनॉमी सही है, ये फसलों की खेती होता है, यानी एग्रोनॉमी कृषि विज्ञान की प्रमुख शाखा है जिसमें फसलों के विषय में अध्ययन करते हैं। आगे है सब्जियों की खेती। दोस्तों हॉर्टिकल्चर दिया गया है। मैं बता दूं आप सभी को कि हॉर्टिकल्चर का मतलब क्या होता है, बागवानी होता है। और बागवानी ऐसी शाखा है जिसमें एक ही साथ पुष्प, फल और सब्जियों की खेती करते हैं, उसे हम बागवानी कहते हैं, यानी कि हॉर्टिकल्चर कहते हैं। यहाँ जो सब्जियों की खेती रहेगा ये हो जाएगा आपका ओलेरीकल्चर। ये क्या हो जाएगा, ओलेरीकल्चर। लेकिन ये बागवानी दिया गया है तो बागवानी में एक ही साथ फल, सब्जी और फूलों की खेती होता है, यानी कि दिए गए प्रश्न के अनुसार क्या होगा, ये गलत होगा। आगे है फलों की खेती, तो पोमोलॉजी, ये बिल्कुल सही है, यानी ये भी क्या है, ये सब सही दिया गया है। यहाँ पे यही आपका सही उत्तर हो जाएगा। सब्जियों की खेती हॉर्टिकल्चर, ये सुमेलित नहीं है, बाकी सभी क्या है, सुमेलित है। ध्यान देना, ऐसे ही प्रश्न आएंगे खंड शिक्षा अधिकारी की परीक्षा में। दोस्तों क्वेश्चन आसान भी रहेगा, कुछ कठिन भी रहेगा। ये आपके लिए मैराथन क्लास बहुत ज़रूरी है। एक बार मैराथन देखेंगे तो आपके बहुत सारे प्रश्न इसी से तैयार हो जाएंगे। यही क्वेश्चन बनता है कि एपीकल्चर क्या होता है, तो मधुमक्खी पालन क्या है होता है, पीसी कल्चर क्या है तो मत्स्य पालन, सेरीकल्चर तो रेशम कीट पालन, विटीकल्चर तो अंगूर की खेती, ठीक है ना, हॉर्टिकल्चर तो बागवानी, वर्मीकल्चर तो केचुआ पालन होता है। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन यहीं से बनते हैं, ठीक है ना। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा रोग, निम्नलिखित में से कौन सा रोग बैक्टीरिया यानी कि जीवाणु से होता है? क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा रोग जीवाणु से होता है। आपका दिया गया जो उत्तर है वो ऑप्शन क्या क्या है, तपेदिक, ध्यान दें इसको हम यक्ष्मा भी कहते हैं या इसको हम क्षय रोग भी कहते हैं। आगे है पीलिया, फिर चेचक, फिर मम्स। इसमें से कौन सा जीवाणु से होता है? तो अगर हम बात करें दोस्तों तपेदिक की, तो तपेदिक को हम यक्ष्मा भी कहते हैं या इसे हम क्षय रोग भी कहते हैं। ध्यान देना, यक्ष्मा यानी कि क्षय रोग। और बाकी पीलिया है, पीलिया यहाँ पूछता है कि तपेदिक का प्रभाव कहाँ होता है, तो तुरंत आप बताएंगे कि तपेदिक का प्रभाव जो होता है ये हमारे रिस्पिरेटरी ऑर्गन पर होता है, श्वसन तंत्र पर होता है। और दोस्तों सबसे पहले यह जिस जीवाणु से होता है उस जीवाणु का नाम है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस। माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस उस जीवाणु का नाम है जिस जीवाणु से यह फैलता है, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस। इसको हम एम टी बी भी कहते हैं। तो ट्यूबरक्लोसिस पूरा पॉइंट मैं यहां पर नोट कर दे रहा हूं, ठीक है ना। तो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, तो इसकी खोज रॉबर्ट कोच ने की। ध्यान देना आप लोग, रॉबर्ट कोच ने क्या किया है, इसकी खोज की है और इनके लिए नोबेल भी इनको दिया गया था इस खोज के लिए। और इसका प्रभाव मैंने कहा फेफड़े पर होता दोस्तों, तो जीवाणु से कौन सा रोग, यही रोग होता है। और ध्यान देना, चेचक के जो यहाँ पर ये तपेदिक है, इसके टीके के लिए क्या करते हैं, इसके टीके की खोज किसने की थी, क्वेश्चन बनता है। तो सबसे पहली बात जान लीजिए कि इसके उपचार के लिए B C G bacillus Calmette Guerin का टीका प्रयोग में आता है। और खोज कौन किया है, खोज किया है कालमेट और ग्लूरिन ने, है ना। अगर क्वेश्चन बनेगा आपसे कभी कि चेचक के टीके की खोज किसने की है, तो पहले बात नाम पूछता है तो नाम है बी सी जी, खोज किया है कालमेट और ग्लूरिन ने। और वहीं देखें अगर हम पीलिया, तो पीलिया को हम जॉन्डिस कहते हैं या इसको हम कहते हैं आ, कामला कहते हैं, जॉन्डिस या इसको हम कामला भी कहते हैं दोस्तों, जॉन्डिस या कामला कहते हैं। और पीलिया क्यों होता है, जब शरीर में बिलिरुबिन की मात्रा बढ़ जाती है हमारे रुधिर में, जब रुधिर में बिलिरुबिन बढ़ता है तो शरीर के अंग क्या होते हैं, पीले पड़ जाते हैं, और इसी रोग को हम पीलिया कहते हैं। और पीलिया में प्रभावित अंग क्या होता है, यकृत यानी कि लीवर। तो पीलिया में प्रभावित अंग क्या होता है, यकृत यानी कि लीवर, यही अंग सबसे पहले प्रभावित होता है पीलिया में। और इस बात का ध्यान देना, यकृत सबसे बड़ी ग्रंथि है। और दोस्तों यकृत में ही विटामिन ए का संचय होता है। और यकृत में क्या होता है, कुछ एंटीटॉक्सिन निकलते हैं जो शरीर में बनने वाले हानिकारक विषैले पदार्थों का नाश करते हैं। और इसी यकृत में जो ग्लूकोज होता है ग्लाइकोजन के रूप में संचित रहता है, आवश्यकता पड़ने पर हमें ऊर्जा प्रदान करता है। और दोस्तों इसी यकृत से हेपेरिन नामक प्रोटीन निकलती है जो शरीर के अंदर रुधिर को जमने से रोकती है। ध्यान देना, यकृत से ही हिस्टामिन बनता है जो कि एंटी एलर्जिक होता है। और यकृत दोस्तों यहीं से फाइब्रिनोजेन, थ्रोम्बिन या एंटीबॉडीज, इन सब प्रोटीन का निर्माण भी हमारे यकृत में होता है। तो पीलिया का प्रभाव कहाँ होता है, लीवर पर होता है। इसे जॉन्डिस या कामला भी कहते हैं। और पीलिया में शरीर के अंग पीले पड़ जाते हैं। दोस्तों आगे है चेचक, ठीक है ना, आगे क्या है, चेचक है। इसको हम कहते हैं स्मॉल पॉक्स। इसे क्या बोलते हैं, इसे हम स्मॉल पॉक्स कहते हैं। वेरियोला वायरस से फैलने वाला रोग है, विषाणु से फैलता है, ठीक है ना। पीलिया भी कैसे फैलता है? विषाणु से फैलता है या दूषित जल से हमारे तक पहुंच जाता है। चेचक क्या है भाई? स्मॉल पॉक्स दोस्तों है, ये वेरियोला नामक विषाणु से फैलता है, हवा के द्वारा, जल के द्वारा ये हमारे तक पहुंच जाता है। और दोस्तों चेचक के टीके की खोज किसने की थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट बनता है कि इसका टीका किसने खोजा, वैक्सीन किसने खोजी, तो इस बात का ध्यान देना भाई। दोस्तों एडवर्ड जेनर, सबसे पहले एडवर्ड जेनर ने क्या किया था? एडवर्ड जेनर ने ही चेचक के टीके की खोज की है, क्लियर। और इन्हें हम कहते हैं फादर ऑफ इम्यूनोलॉजी, यानी प्रतिरक्षा विज्ञान के जनक कौन है दोस्तों? ये है एडवर्ड जेनर, जिन्होंने सबसे पहले चेचक के टीके की खोज की थी। बाकी देखिए मम्स है, मम्स को हम गलसुआ भी कहते हैं। क्या कहते हैं? मम्स को हम गलसुआ भी कहते हैं। इस बात का आप लोग ध्यान दीजिएगा। तो मम्स मम्स वायरस से ही फैलता है। इस गलसुआ में यहाँ जो हमारी पैरोटिड ग्रंथियां होती हैं वो सूज जाती हैं, उसमें स्वलोइंग होती है और इसी को हम गलसुआ कहते हैं। यहाँ जो सही उत्तर होगा, निम्नलिखित में से कौन सा रोग बैक्टीरिया के द्वारा होता है? तो ध्यान देना आप लोग, ये क्या होगा? ये आपका हो जाएगा तपेदिक। ये कैसे फैलता है? माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस से फैलता है। बाकी सभी रोग कैसे फैलते हैं? ये फैलते हैं विषाणु से। अगर मैं बात करूं जीवाणु से होने वाले रोगों की, तो हैजा, निमोनिया, टिटनस या काली खांसी या कुष्ठ रोग, दोस्तों ये ऐसे रोग हैं जो जीवाणु से फैलते हैं, ठीक है ना। अगला प्रश्न, क्वेश्चन यह है कि सूची को मिलान करना। यहाँ पर सूची एक को सूची दो के साथ मिलान कीजिए, सुमेलित कीजिए। यहाँ दिया गया है भौतिक राशियां और उनके मात्रक, यानी यहाँ पर कुछ फिजिकल क्वांटिटीज दी गई हैं और उनकी यूनिट भी उनके सामने रखी गई है। तो इन यूनिट को आपको मैच करवाना है। दोस्तों देखते हैं क्या सही होगा इसमें। पहले क्या है दिया गया है एक्सेलरेशन, त्वरण दिया गया है, है ना। तो त्वरण का मात्रक क्या होता है? तो ये होता है मीटर पर सेकंड स्क्वायर, है ना। दोस्तों त्वरण को हम क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं एक्सेलरेशन, ठीक है ना। ये होता है मीटर पर सेकंड स्क्वायर और त्वरण का सही मात्रक हो जाएगा आपका, ठीक है, ए का फोर। फिर दिया गया बल, तो ध्यान देना भाई, किसी आ, बल वह बाह्य कारक है जो किसी वस्तु की अवस्था में, गति में, दिशा में या आकार में परिवर्तन कर दे या परिवर्तन करने का प्रयास करे। तो दोस्तों ये होता है F बराबर m into ए, इसका व्यंजक होता है। और बल का जो आ, जो बल का मात्रक होता है सी जी एस में, वो आपने पढ़ा होगा, इसको हम डाइन कहते हैं, ये तो एस आई इसकी यूनिट है। तो इसका होता है सी जी एस में क्या होता है, डाइन होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्वेश्चन कई बार बना हुआ है कि एक न्यूटन में कितना डाइन होता है, तो एक न्यूटन बराबर ten to the power five dyne होता है। आगे दिया गया है कार्य, डब्ल्यू बराबर क्या दोस्तों होता है, कार्य का मात्रक जूल है। हम कहते हैं कि मिलजुल कर कार्य करें, क्या कहते हैं, मिलजुल कर कार्य करें, तो कार्य का मात्रक क्या होता है, जूल होता है। आगे दिया हुआ है आवेग यानी कि इंपल्स। दोस्तों इंपल्स का मात्रक क्या होता है, न्यूटन सेकेंड। तो ध्यान देना आप इस प्रकार से इसको सुमेलित कर सकते हैं, ठीक है ना। आवेग क्या होता है, जब कोई बल किसी वस्तु पर बहुत ही कम समय तक कार्य करता है तो उसको हम आवेग कहते हैं, इंपल्स कहते हैं, ठीक है ना दोस्तों। यही इसका सुमेलित रूप है, इसको आप लोग अच्छी तरह से देख लीजिए। यानी अगर यहाँ देखें जो सही इसका उत्तर बनेगा आ, आपका एक का चार है और बी का तीन है, तो एक का चार बी का तीन, यानी कि आपका यही आपका डी वाला ऑप्शन क्या होगा, ये सही उत्तर होगा, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर दस है। क्वेश्चन नंबर दस है, किसी कालीन की सफाई के लिए यदि उसे छड़ से पीटा जाए तो उसमें कौन सा नियम लागू होगा। यानी अगर कोई कालीन लेकर के उसको हम छड़ से पीटते हैं ऐसे, तो उसमें कौन सा लॉ होगा, कौन सा नियम होगा। गति का पहला नियम, गति का दूसरा नियम, गति का तीसरा नियम, गति के पहले और दूसरे नियम का संयोजन है। तो सबसे पहली बात यह है दोस्तों कि गति का नियम दिया किसने है, तो ध्यान देना न्यूटन साहब, इन्होंने अपनी पुस्तक प्रिंसिपिया में सोलह सौ सरसठ में, सॉरी सोलह सौ सत्तासी में इनकी किताब आई थी प्रिंसिपिया। तो प्रिंसिपिया में सबसे पहले न्यूटन साहब ने क्या किया, न्यूटन ने प्रिंसिपिया नामक पुस्तक में गति के नियम प्रस्तुत किए। और गति के नियम कुल मिलाकर के तीन है। लॉ ऑफ मोशन पहला है, जिसको हम कहते हैं गति का प्रथम नियम या लॉ ऑफ इनर्शिया, जड़त्व का नियम। दूसरा होता है गति का द्वितीय नियम, जिसको हम कहते हैं लॉ ऑफ मोमेंटम। और तीसरा होता है action reaction, law of action reaction. तो गति के कुल तीन नियम है, पहला लॉ ऑफ इनर्शिया, दूसरा लॉ ऑफ मोमेंटम और तीसरा होता है आपका लॉ ऑफ एक्शन रिएक्शन। गति के पहले नियम से बल की परिभाषा मिलती है, क्योंकि पहला नियम क्या कहता है कि अगर कोई वस्तु विराम अवस्था में है या गति अवस्था में है या एक निश्चित दिशा में गति कर रही है, तो उस वस्तु की दिशा में, गति में, अवस्था में परिवर्तन तभी होगा जब उस पर कोई बाह्य बल लगाया जाए।
तो यानी कि पहले नियम में बाह्य बल लगाने पर ही वस्तु की अवस्था में, दिशा में, गति में परिवर्तन होता है, ठीक है ना। तो बल की परिभाषा मिलती है पहले नियम से, और दूसरे नियम से क्या होता है, बल का व्यंजक मिलता है जिसमें कहा गया है F बराबर m into ए, ये दूसरा नियम है, इसको हम लॉ ऑफ मोमेंटम भी कहते हैं। और तीसरा होता है क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। अगर किसी वस्तु पर बल लगाते हैं तो पहली वस्तु भी दूसरी वस्तु पर उतना ही बल लगाएगी, ये होता है third law of motion, law of action reaction. दिए गए प्रश्न के अनुसार किसी कालीन की सफाई के लिए यदि उसे छड़ से पीटा जाए तो उसमें कौन सा नियम लागू होगा? तो दोस्तों ध्यान देना, अगर कोई वस्तु स्थिर है, जब उसको पीटेंगे तो वस्तु में क्या होगा, गति होगी, है ना। यानी पहले वस्तु स्थिर थी, हमने उसको पीटा यानी कि बल लगाया, जब हमने वस्तु पर बल लगाया तो उसकी अवस्था में क्या हुआ, परिवर्तन हुआ। दोस्तों इसका मतलब ये हो जाएगा कि यहाँ पर गति का पहला नियम लागू हुआ है। तो इस प्रश्न के अनुसार क्या हो जाएगा इसमें, पहला। या पेड़ हिलाने पर पत्ते गिर जाते हैं या फल गिर जाते हैं तो वहां भी फर्स्ट लॉ होता है, क्लियर। या जब कोई चलती हुई गाड़ी के अचानक रुकने पर यात्री आगे की ओर झुक जाता है तो पहला नियम, ठीक है ना। या दोस्तों बंदूक या जो है ऐसा होता है कि जब गोली मारते हैं तो कांच में छेद हो जाता है, लेकिन जब पत्थर मारते हैं तो क्या होता है, कांच टूट जाता है। यह भी पहले नियम का ही उदाहरण है। अगर हम दूसरे नियम की बात करें, इसके एग्जाम्पल की बात करें, क्योंकि एग्जाम्पल ही मेन होते हैं। जब कोई कराटे का खिलाड़ी तेज प्रहार से ईंट को तोड़ देता है तो वहां कौन सा नियम होता है, दूसरा नियम होता है, ठीक है। और जब हम ऊंचाई से कूदते हैं तो जहां कूदते हैं वहां पर मिट्टी खोद देते हैं, तो यहां भी दूसरा नियम होता है। या किसी गद्दे पर कूदना तो दूसरा नियम यहां पर होता है, ठीक है ना दोस्तों। ध्यान देना, किसी तेज आती हुई गेंद को पकड़ने के लिए हाथ को पीछे किया जाता है, यहां भी दूसरा नियम होता है। अगर हम बात करें थर्ड लॉ की, एक्शन रिएक्शन की, तो दीवार में जोर से मुक्का मारने पर चोट लगना कौन सा नियम होता है यहाँ पर, यहाँ पर तीसरा नियम होता है। ऊंचाई से कूदने पर चोट लगना तीसरा नियम होता है। रॉकेट का आगे बढ़ना तीसरा नियम होता है। हेलीकॉप्टर का उड़ना तीसरा नियम दोस्तों होता है। या हवाई जहाज का उड़ना, यहाँ भी थर्ड लॉ होता है, ठीक है ना। तो सब ऐसे पॉइंट जो थर्ड लॉ में काम करते हैं। फिलहाल के लिए दिए गए प्रश्न के अनुसार आपका जो सही उत्तर होगा वो क्या होगा, वो होगा गति का पहला नियम, लॉ ऑफ इनर्शिया, और इसी को हम गैलीलियो का नियम भी कहते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज। आगे बढ़ेंगे, विषाणु में क्या होता है, ध्यान देना भाई, बात हो रही है वायरस की दोस्तों, तो वायरस क्या होता है, वायरस होता है अकोशिकी यानी कि कोशिका नहीं होती। विषाणु क्या होता है? विषाणु अकोशिकी होता है, इसमें कोशिकाएं नहीं होती। और ध्यान देना, सबसे पहले इसकी खोज किसने की थी? तो आपने सुना होगा इवानोवस्की ने। इवानोवस्की ने इसकी खोज की थी। और विषाणु दोस्तों अकोशिकी होता है, इसका मतलब इसमें कोशिका नहीं होती। बहुत विशेष बात है भाई, इसमें कोशिका तो होती ही नहीं है। विषाणु अकोशिकी है, खोज कौन किया है? इवानोवस्की ने किया है। और एक प्रमुख बात और है भाई, ये क्या है? जीवित और मृत के बीच की कड़ी, जीवित प्लस मृत, जीवित और मृत के बीच की कड़ी है। ना तो जीवित है ना तो मृत है, जीवित भी है मृत भी है, तो दोनों के बीच की कड़ी है विषाणु वायरस। वर्तमान में विषाणु की कुल दो सौ प्रजातियां हैं, खोजी गई हैं। और ध्यान देना क्वेश्चन क्या बन रहा है, विषाणु में क्या होता है? प्रोटीन और लिपिड, न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन और लिपिड और कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट और न्यूक्लिक एसिड। तो ध्यान देना दोस्तों कैसे बनता है, ये बनता है आर एन ए, समेकल आर एन ए और प्रोटीन से बनता है। इसमें सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका? ये होगा आपका बी, सम एकल आर एन ए और प्रोटीन से बनता है आपका विषाणु। इसमें कोशिका नहीं होती। ध्यान देना इसमें एक विषाणु चल रहा है जिसका नाम क्या है? कोविड नाइनटीन, यानी कि जिसको हम कहते हैं कोरोना वायरस, ठीक है ना दोस्तों। ध्यान देना कोरोना वायरस, वायरस ऐसा जब इसमें कोशिका नहीं होती तो मरता ही नहीं है ये, यह केवल निष्क्रिय हो जाता है। लेकिन जैसे एटमॉस्फेयर मिलता है विषाणु क्या होते हैं? एक्टिव हो जाते हैं। तो ध्यान देना आप लोग दोस्तों, विषाणु या तो बहुत ही हाई टेम्परेचर पर काम नहीं करते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ जो विषाणु है जीवित और मृत के बीच की कड़ी है, यह समझ लीजिए अमर होता है, इसमें कोशिकाएं नहीं होती। खोज किया है इवानोवस्की ने, और कैसे बना होता है? न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन से बना होता है, ठीक है दोस्तों। चलिए अब है अगला प्रश्न हमारा, एगार एगार किससे तैयार होता है? तो सबसे पहले आपको यह जानना होगा कि आखिर ये एगार एगार है क्या। देखिए एगार एगार एक पदार्थ होता है जिसको एक एल्गी यानी कि शैवाल से प्राप्त करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से आपके कुछ प्रश्न और भी बन जाएंगे। तो सबसे पहली बात दोस्तों, एगार एगार क्या होता है? तो एगार एगार शैवाल है। इसका जो सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर होगा शैवाल है। तो कौन सा शैवाल है? तो देखिए एक शैवाल होता है जिसका नाम है ग्रेसिलेरिया। ध्यान देना ये पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ग्रेसिलेरिया। तो दोस्तों ग्रेसिलेरिया एक शैवाल है और इस शैवाल से क्या मिलता है? इस शैवाल से हम तैयार करते हैं एगार एगार पदार्थ। तो शैवाल से एगार एगार पदार्थ बनता है और इस पदार्थ से क्या क्या बनता है भाई? इस पदार्थ से रेजिन बनता है, इस पदार्थ से पॉलिश बनता है, और इसी पदार्थ से एगार एगार से सॉस बनता है। तो देखा, तो एगार एगार कैसे प्राप्त होता है? ग्रेसिलेरिया नामक शैवाल से बनता है और इसी से रेजिन, पॉलिश, सॉस इत्यादि कमर्शियल जो सब सामग्रियां होती है प्राप्त होती हैं। और ध्यान देना, ग्रेसिलेरिया की एक विशेषता और है, इस ग्रेसिलेरिया से एंटीसेप्टिक बनता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसी ग्रेसिलेरिया से क्या बनता है? एंटीसेप्टिक बनता है, है ना। कुछ शैवाल और भी हैं जैसे अलवा और नोस्टोक। तो अलवा व नोस्टोक ये दोनों ऐसे शैवाल हैं जिन शैवालों से सलाद बनता है। क्या बनता है? सलाद बनता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, आपने देखा होगा कि लैमिनेरिया, लैमिनेरिया ऐसा शैवाल है जिससे आयोडीन प्राप्त होता है। लैमिनेरिया से इससे क्या मिलता है? इससे आयोडीन मिलता है। क्लियर। ग्रेसिलेरिया से अगार अगार मिलता है और एंटीसेप्टिक दवा मिलती है। एक सवाल और आपने सुना होगा, क्लोरेला। क्या होता है क्लोरेला? दोस्तों इसका इसका प्रयोग कहाँ होता है? अनुसंधान में होता है, या जो अंतरिक्ष यात्री होते हैं इसी को खाते हैं, ठीक है ना। एक सवाल आपने और सुना होगा, ब्लू ग्रीन एल्गी, जिसको हम कहते हैं बी जी ए, नील हरित शैवाल। ये बी जी ए क्या है? धरती पर आने वाला पहला प्लांट कौन सा? ब्लू ग्रीन एल्गी है, नील हरित शैवाल है। और नील हरित शैवाल का प्रयोग धान के खेत में जैविक खाद के रूप में करते हैं, बायो फर्टिलाइजर के रूप में करते हैं। बी जी ए का प्रयोग मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको आप जानते रहें, ठीक है ना। और आयोडीन कैसे मिलता है? लैमिनेरिया शैवाल से मिलता है, इस बात का भी ध्यान दीजिएगा। दोस्तों आगे क्या है? आगे है लाइकेन, यानी कि अगार अगार किससे मिला? शैवाल से, तो क्लियर हो गया है। अब दोस्तों आगे क्या है? आगे दिया गया है लाइकेन। तो ध्यान देना लाइकेन क्या है? शैवाल और कवक के बीच की कड़ी है। शैवाल प्लस कवक के बीच की कड़ी क्या होता है? ये लाइकेन होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, शैवाल और कवक के बीच की कड़ी है दोस्तों। और जो लाइकेन होता है ये पेड़ों की छालों पर होता है। लाइकेन कहाँ होता है? पेड़ों की छालों पर होता है, और पेड़ों की छालों पर सहजीवी जीवन जीता है लाइकेन। और मोस्ट इंपॉर्टेंट, अगर लाइकेन जिस एरिया में है, अगर उस एरिया में सल्फर डाइऑक्साइड गैस बढ़ गई तो लाइकेन क्या हो जाएगा? खत्म हो जाएगा। यानी कि वायु की शुद्धता का सूचक क्या होता है? लाइकेन। वायु प्रदूषण सूचक, एयर पोल्यूशन इंडिकेटर क्या है? तो लाइकेन होता है, जो कि सल्फर डाइऑक्साइड के प्रति बहुत ही सेंसिटिव होता है। और लिटमस पेपर कैसे प्राप्त होता है? तो ध्यान देना, लिटमस पेपर भी लाइकेन से ही प्राप्त होता है। क्लियर दोस्तों। आगे क्या है? कवक, इसको हम फंगस कहते हैं, फंजाई कहते हैं। कवक से गंजापन, दाद, खाज, एथलीट फुट नामक बीमारियां हो जाती हैं। और कवक दोस्तों, हम लोग मशरूम खाते हैं तो मशरूम क्या है? मशरूम भी कवक है। ध्यान देना, मशरूम क्या है? मशरूम भी कवक है।
और एक होता है ईस्ट, तो ईस्ट से मिठाइयाँ बनती हैं या ईस्ट से ब्रेड बनते हैं, तो यह भी कवक की श्रेणी में ही आता है दोस्तों। ईस्ट या इससे क्या बनता है, मिठाइयाँ बनते हैं, ब्रेड बनते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट। आगे दोस्तों क्या है, ब्रायोफाइटा, ये पौधे का प्रकार है। पौधा तीन प्रकार का होता है, थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा या ट्रैकियोफाइटा। तो ध्यान देना यहाँ दिया गया है ब्रायोफाइटा। दोस्तों जो ब्रायोफाइटा है तो मैं आपसे इसका परिचय करवा दूं। ट्रैकियोफाइटा ये थर्ड होता है। तीन तरह के प्लांट होते हैं। प्लांट को शुरू में तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। अगर ब्रायोफाइटा की बात करें तो ध्यान देना इसको हम कहते हैं उभयचर। क्या बोलते हैं इसको? हम कहते हैं उभयचर, यानी कि amphibian of plant kingdom. Bryophyta को हम क्या कहते हैं? एम्फीबियन ऑफ प्लांट किंगडम, क्योंकि यह अधिक आर्द्रता वाले स्थान पर रहता है तो ब्रायोफाइटा को एम्फीबियन ऑफ प्लांट किंगडम भी कहते हैं, या दोस्तों इसको हम कहते हैं प्रथम स्थलीय पौधा, ठीक है ना, प्रथम स्थलीय पौधा भी कहते हैं। इसमें मुख्य रूप से ब्रायोफाइटा के अंदर मांस, एजोला और स्फेगनम, तीन वैरायटियां आती हैं, मांस, एजोला, स्फेगनम, जिसमें मांस का प्रयोग होता है एंटीसेप्टिक दवा के रूप में, एजोला का प्रयोग धान के खेत में जैविक खाद के रूप में, और जो स्फेगनम है उससे चिराग बत्ती का प्रयोग होता है, चिराग बत्ती बनता है। तो ये तीनों वैरायटियां ब्रायोफाइटा की हैं और इनको हम प्लांट जगत का उभयचर भी कहते हैं और स्थल पर आने वाला पहला पौधा भी कहते हैं। फिलहाल के लिए प्रश्न का जो सही उत्तर था वो आपका ग्यारह ग्यारह था। अब देखते हैं अगला प्रश्न दोस्तों। अगला प्रश्न ये है कि पान की लता बनने वाली जड़ कौन सी है? देखिए जो पान होता है वो कौन सी जड़ से बना होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो ध्यान देना ये बना होता है आरोही जड़ से, लेकिन यहाँ पर जो आपका उत्तर है वो दिया हुआ है आरोही जड़। तो जो आरोही जड़ें होती है मुख्य रूप से क्या होती हैं, वो होती है सपोर्टिंग रूट, यानी ऐसी जड़ें जो सहारा कर देती हैं। तो सपोर्टिंग रूट कितने प्रकार की होती हैं दोस्तों? सपोर्टिंग रूट बेसिकली तीन प्रकार की होती है। जो पहली होती है वो होती है स्तंभ जड़, जिसको प्रॉप रूट कहते हैं। दूसरी होती है स्टिल्ट, जिसको हम कहते हैं स्टिल्ट रूट, यानी कि अवस्तंभ जड़। और तीसरी क्या होती है, क्लाइंबिंग रूट, जिसको हम कहते हैं आरोही जड़, यानी चढ़ने वाली जड़ें। तो सपोर्टिंग रूट तीन प्रकार की है और जो पान की जड़ होती है वह भी सपोर्टिंग रूट होती है। आइए देखते हैं किस प्रकार से। देखिए जो प्रॉप रूट होती है वह एक्चुअली में जैसे मान लीजिए कोई बड़ा सा बरगद का पेड़ है, तो होता क्या है कि इस बरगद के पेड़ में जो शाखाएं होती हैं, इन शाखाओं से पतली पतली जड़ें निकलती हैं जो सीधा मिट्टी में प्रवेश करती हैं, और ये जड़ें मिट्टी से जल और खनिज और पौधों की शाखाओं से भोजन ग्रहण करती हैं और इतनी मोटी हो जाती है बिल्कुल स्तंभ की तरह। इनको हम स्तंभ जड़ कहते हैं। चूंकि बरगद का पौधा बहुत, बरगद का वृक्ष वृक्ष बहुत ही विशाल होता है, तो इस वृक्ष को गिरने से रोकने के लिए इसमें स्तंभ जड़ें निकली होती हैं जिनको हम प्राप रूट कहते हैं। आगे स्टिल्ट रूट है, तो कुछ पौधे ऐसे होते हैं जो मिट्टी के अंदर और मिट्टी के बाहर दोनों होते हैं। इनमें क्या होता है कि मिट्टी के अंदर तो जड़ें होती ही होती हैं तथा कुछ जड़ें मिट्टी के बाहर भी होती हैं, और ये जड़ें पौधे को गिरने से रोकती हैं, सहायता प्रदान करती हैं। जैसे हमने देखा है गन्ना में, मक्का में, ज्वार बाजरा में, इन सब जड़ों को हम अवस्तंभ कहते हैं, स्टिल्ट रूट कहते हैं। फिर देखिए क्लाइंबिंग रूट है, जिस जिस जड़ का हम यहाँ जिक्र कर रहे हैं वही क्वेश्चन पूछा गया है, यानी आरोही जड़। देखिए ये जड़ें कैसी होती हैं, ये जड़ें चढ़ने वाली होती हैं इस प्रकार से, ऐसे ऐसे, है ना। तो आरोही का मतलब होता है चढ़ने वाली जड़ें, क्लाइंबिंग रूट। जैसे मान लीजिए कोई पान का पत्ता है या मनी प्लांट है, तो मनी प्लांट या पान में ये जो है जड़ें विकसित होती हैं, और आप देख सकते हैं ये जड़ें इस तने के तने से निकल करके इस सहारे में चिपक जाती हैं। चिपकने के बाद इस पौधे को चढ़ने में सहायता देती हैं। दोस्तों इनको हम कहते हैं आरोही जड़। तो ध्यान देना, यहाँ जो सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका डी, यानी कि आरोही जड़ पान और मनी प्लांट में होती है। आगे देखिए, लोहे की कील पारे पर क्यों तैरती है जबकि पानी में डूब जाती है? तो लोहे की कील पानी में तैरती है और पारे में डूब जाती है, यहाँ मैटर करता है घनत्व यानी कि डेंसिटी, ठीक है ना। तो ध्यान देना, अगर देखिए यहाँ जो उत्तर है कि लोहे की पारे से रासायनिक क्रिया की प्रकृति पानी में डूब जाती है, ये गलत है। लोहे का भार पानी से अधिक होता है तथा पारे से कम होता है, या लोहे का घनत्व पानी से अधिक और पारे से कम है, या पानी पारे से भारी है। तो दोस्तों ध्यान देना, यहां जो उत्तर डी दिया है, ध्यान देना जो लोहे का घनत्व है वो पानी से अधिक है, तो जब पानी का घनत्व लोहे से कम होता है तो लोहा जल में क्या होता है, डूब जाता है। लेकिन वही जो पारे की डेंसिटी है वो क्या होती है, लोहे से ज्यादा है। तो जब पारे का घनत्व लोहे से अधिक होगा तो पारा क्या होगा, लोहा क्या होगा, पारे पर तैरेगा। इस बात का ध्यान देना, यहाँ पर लोहे का घनत्व जल से अधिक है और पारे का घनत्व लोहे से अधिक है, इसीलिए वह लोहा क्या होता है, जल में तैरता है, ठीक है ना, सॉरी इसलिए लोहा पा, पारे पर तैरता है और जल में डूब जाता है। इस बात का आप ध्यान दीजिएगा, है ना। क्लियर दोस्तों, लोहा जो डेंसिटी है वो क्या है, वो पानी से अधिक है, है ना। और जो पानी की डेंसिटी वो क्या है, सॉरी यहां पर बल्कि हम कह सकते हैं जो पारे की डेंसिटी है वो क्या है, आ, लोहे से जो है लोहे से अधिक है, है ना। तो इसलिए क्या होता है, इसलिए जो है लोहा पारे पर तैरता है, जल में डूब जाता है। आगे, निम्नलिखित में से किस में गतिज ऊर्जा ज्यादा होती है? तो ध्यान देना, गतिज ऊर्जा क्या होती है दोस्तों, आ, किसी वस्तु में उसकी गति के कारण उत्पन्न ऊर्जा को हम गतिज ऊर्जा कहते हैं। अर्थात जब कोई वस्तु गति करेगी तभी उसमें गतिज ऊर्जा हो सकती है, अगर वो गति नहीं करेगी उसमें गतिज ऊर्जा नहीं होती। किसी वस्तु में आ, उसकी गति के कारण उत्पन्न ऊर्जा को गतिज ऊर्जा कहते हैं। आ, इसको हम कह सकते हैं एनर्जी ऑफ काइनेटिक। अगर कोई मान लीजिए कोई वस्तु एम द्रव्यमान की वस्तु है, अगर वी वेग से गति कर रही है तो गतिज ऊर्जा क्या होती है, वन बाई टू यानी कि हाफ एम we square होती है। क्लियर दोस्तों, ध्यान देना यहाँ क्या दिया हुआ है कि चली हुई गोली, तो भाई जब गोली चलती है तो गोली गति करती रहती है, यानी उसमें क्या होगी, गतिज ऊर्जा होगी। बहता हुआ पानी, बिल्कुल दोस्तों पानी बह रहा है उसमें गतिज ऊर्जा होगी। चलता हुआ हथौड़ा, हथौड़ा क्या है, गति कर रहा है, तो उसमें भी होगी। खिंचा हुआ धनुष, तो यहाँ ध्यान देना आप लोग, दिया हुआ है खिंचा हुआ धनुष, तो खींचे हुए धनुष में गतिज ऊर्जा होगी कि नहीं होगी दोस्तों? तो ध्यान देना, जाहिर सी बात है, यानी कि इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी, ध्यान देना जो खींचा हुआ धनुष होगा उसमें क्या होगी, यानी कि ये जो बाण खींचा हुआ है इसमें क्या होगा भाई, इसमें होगी इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी, यानी दोस्तों खींची हुई स्थितिज ऊर्जा, ना कि गतिज ऊर्जा। अगर इसको हम छोड़ देंगे तो क्या होगी, जब ये गति करेगा एरो, जब ये बाण गति करेगा तो इसमें भी गतिज ऊर्जा होगी, लेकिन खिंचा हुआ धनुष है इसमें इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगी। इस बात का आप लोग ध्यान दीजिएगा। बांध बनाकर इकट्ठा किया हुआ पानी, उसमें भी क्या होता है, उसमें भी होती है स्थितिज ऊर्जा, या फिर चाबी वाली घड़ी में कौन सी ऊर्जा, तो स्थितिज ऊर्जा। लेकिन बहती हुई हवा, चलती हुई गोली, बहता हुआ जल, या दोस्तों चलता हुआ हथौड़ा, इन सब में गतिज ऊर्जाएं होती हैं। इस बात का आप विशेष रूप से ध्यान दीजिएगा। चलिए आगे है धोने का सोडा, यानी कि धावन सोडा किसका दोस्तों नाम है, तो ध्यान देना ये होता है सोडियम कार्बोनेट। चर्चा इसकी इसके पहले भी हो चुकी है, ये सोडियम कार्बोनेट होता है धावन सोडा, ठीक है ना।
आगे डबल रोटी, तो डबल रोटी बनाने में प्रयुक्त किए जाने वाले बेकिंग पाउडर है ना, क्या होता है? यानी जो डबल रोटी अर्थात ब्रेड बनाने में हम प्रयोग करते हैं आ, आ, बेकिंग पाउडर का, तो उसका दोस्तों केमिकल नेम पूछ रहा है क्या होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस बात को आप लोग ध्यान दीजिएगा कि पूछ रहा है कि बेकिंग पाउडर क्या है, इसमें से सोडियम कार्बोनेट है कि सोडियम बाइकार्बोनेट है कि सोडियम सल्फेट है कि सोडियम क्लोराइड है। तो ध्यान देना, अगर हम इन सब की बात करें दोस्तों तो देखिए जो पहला है सोडियम कार्बोनेट होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसको जा, जानते रहिएगा आप लोग। दोस्तों सोडियम कार्बोनेट क्या होता है? ये होता है आपका N A two C O three into ten H two O. आगे है sodium bicarbonate N A H C O three N A two S O four और दोस्तों यहां पर N A C L sodium chloride हो जाएगा। इस बात का ध्यान देना आप लोग, क्लियर। तो सोडियम कार्बोनेट या सोडियम सल्फेट या दोस्तों आ, सोडियम थायोसल्फेट, यहां पर नहीं लिखा गया है, टेन एच टू ओ हो जाएगा। तो एक होता है सोडियम थायोसल्फेट जिसको हम कहते हैं हाइपो, ठीक है ना, सोडियम थायोसल्फेट या वो हाइपो होता है। और देखिए हाइपो क्या होता है, N A two S two O three into five H two O, इसको हम सोडियम थायोसल्फेट कहते हैं या इसको हम हाइपो कहते हैं। ध्यान देना इन सब का कुछ न कुछ उपनाम होता है। एक होता है जो सोडियम सल्फेट, इसको हम चिली साल्ट पीटर भी कहते हैं। अगर बात करें सोडियम कार्बोनेट की तो दोस्तों धावन सोडा है ये, ये क्या है, ये वॉशिंग सोडा है, धावन सोडा है। सोडियम बाइकार्बोनेट क्या है, तो ये खाने वाला सोडा है। क्या है ये, खाने वाला सोडा है, बेकिंग पाउडर है, मोस्ट इंपॉर्टेंट जानते रहिए। आगे है सोडियम सल्फेट, तो इसको हम कहते हैं चिली साल्ट पीटर, इसको हम चिली साल्ट पीटर कहते हैं। वही क्या है, सोडियम क्लोराइड यानी सी एल है, इसको कहते हैं साधारण नमक। और वहीं दोस्तों N A two S two O three into five H two O, ये हाइपो होता है। और हाइपो को हम क्या कहते हैं, सोडियम थायोसल्फेट। और हाइपो का प्रयोग साइनाइड को के जहर को, केसीएन के जहर को खत्म करने के लिए करते हैं, तो ये होता है हाइपो। तो जो सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका, सोडियम बाइकार्बोनेट। आगे बढ़ते हैं, नाशपाती का कौन सा भाग खाते हैं? तो नाशपाती जो फल होता है एक्चुअली में वो क्या होता है, असत्य फल होता है, यानी ऐसा फल जिसका निर्माण पुष्पासन से होता है, पुष्पासन और अंडाशय से होता है, उसे असत्य फल कहते हैं। तो ध्यान देना, तो जो नाशपाती होता है वो पुष्पासन से ही बनता है, इसलिए सेब और नाशपाती में खाने वाला भाग क्या होता है? सेब और नाशपाती का खाने वाला भाग दोस्तों गूदेदार पुष्पासन होगा। इसमें सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका? इसमें सही उत्तर आपका ए होगा। ऐसे ही पूछता है कि मध्य फल भित्ति किसकी खाते हैं, तो ध्यान देना, जैसे आम है, क्या होता है दोस्तों आम, तो सबसे ऊपर क्या है? फल भित्ति है, बीच में क्या है? इसका बीज है, और सॉरी हाँ अंदर क्या है? बीज है, और बीज में क्या होता है? इस बीच में होती है मध्य फल भित्ति। तो ध्यान देना, इसको मीसोकार्प कहते हैं। तो इस आम में खाने वाला भाग क्या होगा? मध्य फल भित्ति। तो ध्यान देना, आम में, पपीता में खाने वाला भाग मध्य फल भित्ति होता है। अनार और लीची में खाने वाला भाग एरिल यानी कि बीज चोल होता है। नारियल का खाने वाला भाग भ्रूणपोष होता है। क्या होता है? भ्रूणपोष होता है नारियल में खाने वाला भाग। और उसके बाद फल भित्ति और मध्य फल भित्ति, तो जामुन में, बेर में खाने वाला भाग फल भित्ति और मध्य फल भित्ति है। ठीक इसी प्रकार से पूछता है कि फल भित्ति, मध्य फल भित्ति और बीजांडसन, तो ये तीनों खाने वाले भाग अमरूद और टमाटर में होते हैं। फिर सहपत्र, परिदल और बीज, तो कटहल, अनानास और सहतूत में खाया जाता है। इस बात का ध्यान दीजिएगा आप लोग, ठीक है ना। तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका? ए वाला सही उत्तर होगा। आगे लौंग क्या है दोस्तों? तो लौंग क्या है? जड़ की गांठ है, तने की गांठ है या पत्ती है। तो ध्यान देना, जो लौंग होती है दोस्तों ये क्या होता है, इनमें से देखिए जो सही उत्तर क्या होगा दोस्तों। एक्चुअली होता क्या है कि जो लौंग है यूजीनिया कैरियोफाइलेटा या यूजीनिया पौधे की सूखी कली है। क्या है? यूजीनिया पौधे की सूखी कली है। मोस्ट इंपॉर्टेंट ध्यान देना। तो लौंग क्या है? लौंग होती है सूखी कली। क्या हो जाएगा? सूखी कली। तो इससे जो मिलता जुलता उत्तर क्या होगा आपका? डी हो जाएगा। ऐसे पूछता है रबर कहां से मिलता है दोस्तों, तो ध्यान देना रबर मिलता है हीबिया पौधे से। कहां से मिलता है? हीबिया के दूध से, हीबिया के दूध यानी कि लेटेक्स से मिलता है, ठीक है ना। कत्था कहां से मिलता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट, तो खैर की छाल से। कहां से मिलता है? खैर पौधे की छाल से मिलता है कत्था, ठीक है ना। फिर पूछता है दोस्तों इसी में कि हींग कहां से मिलती है, तो ध्यान देना फेरुला पौधे के पुष्प से। एक पौधा है फेरुला, तो फेरुला पौधे के पुष्प से क्या मिलता है? इसके पुष्प से मिलता है हींग। दोस्तों फिर पूछता है कि केसर कहां से मिलता है, तो ध्यान देना केसर मिलता है सैफ्रोन कोकस। कैसे मिलता है? सैफ्रोन कोकस नामक जो पौधा होता है, सैफ्रॉन कोकस के पुष्प के वर्तिकाग्र से। कहां से मिलता है? पुष्प के वर्तिकाग्र से मिलता है केसर, ठीक है ना, ये केसर मिलता है। और दोस्तों पूछता है कि अफीम कहां से मिलता है, तो ध्यान देना जो अफीम है वो अफीम मिलता है पोस्ता पौधे का अधपका फल। तो पोस्ता का अधपका फल जो होता है उसी से क्या मिलता है? उसी से मिलता है अफीम, है ना। पोस्ता पौधे का अधपका फल, यहां से क्या मिलता है? यहां से अफीम प्राप्त होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, इस बात को ध्यान देना। और पूछता है कि कुनैन कहां से मिलता है, तो सिनकोना की छाल से कुनैन मिलता है, जो कि मलेरिया के उपचार की दवा है। और इसी में क्वेश्चन बन जाता है दोस्तों कि आ, इसके अतिरिक्त जो है आ, साबूदाना कहां से मिलता है, तो साइकस पौधे के फल से क्या मिलता है? साबूदाना प्राप्त हो जाता है। तारपीन का तेल कहां से मिलता है दोस्तों, तो ध्यान देना चीड़ के फल से तारपीन का तेल प्राप्त, चीड़ के बीज से तारपीन का तेल प्राप्त होता है। ये सारी बातें आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान दीजिएगा। तो लौंग कहां से मिलती है? लौंग मिलती है यूजेनिया पौधे की सूखी कली से मिलती है। तो आपका डी उत्तर क्या होगा? सही होगा। आगे, पपीते में पीला रंग क्यों होता है? पपेन से, लाइकोपिन से, कैरिका जैंथीन से, तो कैरोटीन से। तो ध्यान देना जो पपेन होता है एक्चुअली पपीते में पीलापन नहीं, जो पपीते का दूध है, पपीते का दूध क्या होता है? पपेन कहलाता है। पपीता का दूध क्या होता है? वो पपेन कहलाता है, इस बात का ध्यान देना। और लाइकोपिन से क्या होता है? टमाटर लाल होता है। क्या होता है? लाइकोपिन से टमाटर लाल रंग का होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, ध्यान देना आप लोग। और दोस्तों अगर लाल की बात करें तो सेब का लाल रंग, प्याज का प्याज का लाल रंग, गाजर का लाल रंग, ये तीनों एंथोसाइनिन से। टमाटर का लाल रंग लाइकोपीन से, ठीक है ना। चुकंदर का लाल रंग विटामिन से, गाजर का नारंगी रंग कैरोटीन से, ठीक है ना। या हल्दी का पीला रंग तो जेंथोफिल या कुकुरमीन से। प्याज भी काटने के बाद पीला हो जाता है तो क्वेरसिटोन से। पपीते का पीला रंग कैरिका जैंथीन से, ठीक है ना। मिर्च का हरा रंग कैप्सेंथीन से, या आ, मिर्च आ, आलू का हरा रंग कैसे होता है? ये होता है सोलेनिन से। मोस्ट इंपॉर्टेंट, तो पपीता पीला क्यों होता है? ये होता है कैरिका जैंथीन से। और जो कैरोटीन है ये गाजर में नारंगी रंग का कारण होता है। तो ध्यान देना जो सही उत्तर क्या होगा इसका, कैरिका जैंथीन। और पपी जो पपेन है वो पपीते के दूध को हम कहते हैं पपेन, है ना। चलिए अगला प्रश्न है, जंग लगने पर लोहे का भार दोस्तों क्या होता है, है ना। तो जंग लगने पर लोहे का भार क्या होता है, वो बढ़ता है कि घट जाता है? देखिए तो बढ़ता है, घटता है, कोई परिवर्तन नहीं होता या फिर परिवर्तित होता है। तो ध्यान देना, जो लोहा होता है, लोहे में जंग लगने के लिए नमी, पहले क्या इंपॉर्टेंट है, नमी और दोस्तों ऑक्सीजन, दोनों क्या है, परम आवश्यक है। जब लोहे में जंग लगने के लिए नमी यानी कि वायुमंडलीय नमी और ऑक्सीजन दोनों आवश्यक हैं, दोनों की उपस्थिति में ही लोहे में जंग लगता है। और दोस्तों लोहे में जंग कैसे लगता है, वो लगता है फेरस ऑक्साइड और फेरिक हाइड्रोक्साइड से। तो फेरस ऑक्साइड और फेरिक हाइड्रोक्साइड के से क्या होता है, लोहे में जंग लगता है। और जब लोहे में जंग लगता है तो उसका वेट क्या होता है, बढ़ जाता है। और लोहे में जंग लगने के लिए नमी और ऑक्सीजन आवश्यक है। क्वेश्चन आ चुका है कि लोहे के ऑक्सीकरण से ही लोहे में जंग लग जाता है, इस बात का ध्यान देना। और जब लोहे में जंग लगता है तो लोहे का भार क्या होता है, बढ़ जाता है। और जंग लगने से रोकने के लिए क्रोमियम का प्रयोग करते हैं। अगर हम क्रोमियम का प्रयोग करेंगे तो उसमें जंग नहीं लगेगा। या दोस्तों क्रोमियम का लेप लगाते हैं या पेंट लगा देते हैं लोहे में तो जल्दी उसमें जंग नहीं लगता। तो ध्यान देना, फेरस ऑक्साइड और फेरिक हाइड्रोक्साइड के कारण लोहे में जंग लगता है। और लोहे में जंग लगने से रोकने के लिए उस पर हम क्रोमियम का लेप लगाते हैं या जस्ते का लेप लगाते हैं। दोस्तों ध्यान देना, जस्ते का लेप लगाएंगे या क्रोमियम का लेप लगाएंगे या उसको हम पेंट कर देते हैं, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, स्टेनलेस स्टील तैयार करने के लिए लोहे के साथ कौन सी महत्वपूर्ण धातु उपयोग में लाई जाती है? यानी कि जब स्टेनलेस स्टील बनती है, जब स्टेनलेस स्टील बनती है दोस्तों, तो उसमें हम लोहे के साथ और क्या मिलाते हैं? तो ध्यान देना दोस्तों, लोहे के साथ क्या होता है, क्रोमियम। ये मुख्य रूप से सी आर यानी कि क्रोमियम। तो स्टेनलेस स्टील बनाने के लिए लोहे के साथ क्रोमियम का प्रयोग करते हैं और स्टील बनाने के लिए लोहे के साथ कार्बन का प्रयोग होता है। तो अगर केवल स्टील की बात आती तो हम कहते हैं, तब कहते हैं हम लोग लोहा और कार्बन होता है। यहाँ स्टेनलेस स्टील की बात आई है तो उसमें क्रोमियम मिलाते हैं। इस बात का विशेष रूप से आप लोग ध्यान दीजिएगा। यह प्रश्न पहले भी परीक्षाओं में आ चुका है और आगे भी आने की पूरी संभावना है, ठीक है ना। तो यहां पर स्टेनलेस स्टील हो गया। आगे देखते हैं कौन सा प्रश्न है। वर्षा की बूंद का आकार गोलाकार किस कारण से होता है? तो जो पहला उत्तर है श्यानता, इसको हम कहते हैं वेस्कोसिटी। उसका उसके बाद दोस्तों पृष्ठ तनाव है, फिर प्रत्यास्थता है, फिर गुरुत्व है। तो ध्यान देना, वर्षा की जो बूंदें होती है गोलाकार क्यों होती है? दोस्तों एक्चुअली क्या है, इसमें होता है सरफेस टेंशन। अब सरफेस टेंशन क्या है, पृष्ठ तनाव क्या होता है, सरफेस टेंशन।
होता यह है कि जो द्रव का स्वतंत्र पृष्ठ होता है, द्रव का स्वतंत्र पृष्ठ सदैव तनाव की स्थिति में रहता है और कम से कम स्थान घेरने की प्रवृत्ति रखता है दोस्तों। और द्रव के स्वतंत्र पृष्ठ के इस तनाव को हम पृष्ठ तनाव कहते हैं। कि यहाँ होता है जैसे सरफेस टेंशन बराबर क्या होता है दोस्तों, एफ बाई एल होता है। क्या होता है? एफ बाई एल होता है, ठीक है ना। तो किसी एकांक लंबाई पर कार्य करने वाला बल क्या कहलाता है? पृष्ठ तनाव कहलाता है। या हम कह सकते हैं कि द्रव का स्वतंत्र पृष्ठ सदैव तनाव की स्थिति में रहता है और कम से कम स्थान घेरने की प्रवृत्ति भी रखता है, और इसी कारण दोस्तों इसी तनाव को हम पृष्ठ तनाव कहते हैं। दरअसल होता क्या है, जैसे अब वर्षा की कोई एक बूंद है, यह बूंद क्या करेगी, अपने आसपास के कणों को अपनी ओर आकर्षित करेगी। यह जो उसके आसपास कण होंगे वो अपने आसपास कणों को आकर्षित करेंगे। तो ऐसे क्या होता है, जो सबसे किनारे कण होता है वो कण अन्य कणों द्वारा खिंचा होता है, ठीक है ना। इसलिए जो बूंदें होती हैं वो गोल बन जाती हैं। तो वर्षा की बूंदें गोलाकार क्यों होती है? पृष्ठ तनाव के कारण। और दोस्तों यहाँ दिया गया श्यानता, श्यानता क्या होती है? जैसे मान लीजिए कोई द्रव है दोस्तों, ध्यान देना, श्यानता का मतलब गाढ़ापन होता है। इसका मतलब क्या होता है? श्यानता का मतलब होता है गाढ़ापन, ठीक है ना। देखिए द्रव की विभिन्न जो सतहें होती हैं, द्रव की विभिन्न सतहों के बीच एक स्पर्श रेखी बल कार्य करता है और यह स्पर्श रेखीय बल इन द्रव की विभिन्न सतहों को गति करने से रोकता है और इसी बल को हम श्यान बल कहते हैं। इस क्रिया को श्यानता कहते हैं। तो ध्यान देना, जो श्यानता होती है इसका मतलब है गाढ़ापन। देखिए अगर हम बात करें पारा, दोस्तों पारा की श्यानता शहद से अधिक होगी, शहद की श्यानता जल से अधिक होगी और जल की श्यानता वायु से अधिक होगी। जिसमें जि, जिसमें जितना गाढ़ापन उसमें उतनी ही श्यानता। और दोस्तों श्यानता का मात्रक पूछता है, इसका मात्रक क्या होता है? इसका मात्रक होता है पॉइज। इस बात को आप लोग ध्यान देना, ठीक है ना। तो इसमें जो सही उत्तर क्या हो जाएगा, ये होगा आपका पृष्ठ तनाव, ठीक है ना। सरफेस टेंशन से ही क्या होता है, वर्षा की बूंदें गोलाकार हो जाती है। आगे देखिए, लैंप की बत्ती में तेल किसके कारण ऊपर उठता है, ठीक है ना। तो यहाँ जो उत्तर दिया गया है, दाब में अंतर, केशिकीय घटना, तेल की कम श्यानता और तेल में कार्बोक्सिलिक समूह। तो लैंप की बत्ती में तेल का ऊपर चढ़ना क्या होता है? देखिए हम लोग पढ़ते आते हैं कैपिलरिटी, जिसे हम कहते हैं केशिकत्व। क्या बोलते हैं? केशिकत्व कहते हैं, कैपिलरिटी कहते हैं। दरअसल दोस्तों केशनली में द्रव का ऊपर चढ़ना और नीचे उतरना केशिकत्व कहलाता है। किसी भी केशनली में द्रव का ऊपर चढ़ना या नीचे उतरना केशिकत्व कहलाता है। अगर पारा होगा तो केशनली में नीचे आएगा, जल होगा तो केश नली में ऊपर जाएगा। यही घटना क्या होती, केशिकत्व होती है। तो लैंप की बत्ती में तेल का ऊपर चढ़ना क्या कहलाएगा, केशिकत्व कहलाएगा। और केशिकत्व घटना के कारण दोस्तों सूती कपड़े पर जल की बूंदों का फैल जाना या सोखते द्वारा स्याही का सोखना या पेन में स्याही का उतरना, या दोस्तों क्वेश्चन यहीं से बनता है कि शरीर को तौलिए से सुखाना, इन सब जगहों पर कौन सा एग्जाम्पल है, तो केशिकत्व होता है। या पेड़ पौधों में जल का ऊपर चढ़ना, यहाँ भी क्या होता है, केशिकत्व होता है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका, ये आपका होगा बी, है ना, केशिकत्व होगा। आगे देखिए क्वेश्चन दिया गया है नीला थोथा, ठीक है ना, का रासायनिक सूत्र क्या है। तो दोस्तों नीला थोथा दिया गया है, इसका केमिकल फॉर्मूला पूछ रहा है। तो पहला है N A two S two O three, इसको हम लोग कहते हैं सोडियम थायोसल्फेट। ये क्या है, सोडियम थायोसल्फेट यानी कि हाइपो होता है। क्या होता है, हाइपो। आगे N A two C O three, दोस्तों सोडियम कार्बोनेट है ये। ये क्या है दोस्तों, सोडियम कार्बोनेट है, जिसको हम कहते हैं वॉशिंग सोडा, धावन सोडा कहते हैं इसको हम लोग। आगे है सोडियम सल्फेट, है ना, सोडियम सल्फेट, इसे हम कहते हैं चिली साल्ट पीटर। क्या कहते हैं, चिली साल्ट पीटर कहते हैं, सोडियम थायोसल्फेट, चिली साल्ट पीटर। आगे है आ, कॉपर सल्फेट, जिसको हम कहते हैं यहां पर ग्रीन विट्रियोल, ब्लू विट्रियोल, इसको हम कहते हैं कॉपर सल्फेट। क्या कहेंगे, कॉपर सल्फेट, ठीक है ना। यही होता है आपका नीला थोथा यानी कॉपर सल्फेट। और इसका प्रयोग कहाँ होता है दोस्तों, इसका प्रयोग होता है सेल बनाने में, सेल और बैटरी बनाने में इसका प्रयोग होता है। इस बात का आप लोग ध्यान दीजिएगा, इसका प्रयोग बैटरी उद्योग में होता है इलेक्ट्रोलाइट के रूप में। दिए गए प्रश्न के अनुसार से उत्तर क्या हो जाएगा आपका, डी होगा, है ना। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पच्चीस, चांदी के बर्तन बर्तन कुछ अवधि के बाद काले क्यों पड़ जाते हैं। बहुत शानदार प्रश्न दोस्तों है कि चांदी के बर्तन कुछ अवधि के बाद खराब क्यों होते हैं, जो इसके उत्तर दिए गए हैं। पहला है चांदी पर नाइट्रेट का लेप बन जाता है, या चांदी पर सल्फाइड का लेप बन जाता है, या चांदी पर क्लोराइड का लेप बन जाता है, या चांदी पर ऑक्साइड का लेप बन जाता है। तो बहुत अच्छा दोस्तों प्रश्न है और ध्यान देना, चांदी पर नाइट्रेट का लेप बन जाने से क्या होता है दोस्तों, इससे बनता है silver nitrate A G N O three. और ध्यान देना सिल्वर नाइट्रेट ऐसा कंपाउंड है जिसका प्रयोग स्याही बनाने में करते हैं। जो चुनाव की स्याही होती है ना, यही सिल्वर नाइट्रेट उसमें मिला होता है। और रंगों को पक्का करने के लिए सिल्वर नाइट्रेट का प्रयोग करते हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट, ध्यान दीजिएगा। तो सिल्वर नाइट्रेट जो होता है वो रंगों को पक्का करता है। आगे सिल्वर सल्फाइड, दोस्तों ये क्या होता है, ये होता है ए जी टू एस। क्या होता है, ए जी टू एस होता है सिल्वर सल्फाइड। ध्यान देना सल्फर कहाँ होता है, वायुमंडल में होता है।
जब हम चा, चांदी के बर्तन में कुछ खाना खाते हैं दोस्तों, होता यह है वो चांदी का बर्तन सल्फर से अभिक्रिया करके काला पड़ जाता है। ये ध्यान देना, तो चांदी के जो बर्तन होते हैं सल्फर से अभिक्रिया करके काले पड़ जाते हैं, वही जो आपका प्रश्न पूछ रहा है, यानी आपका जो बी उत्तर है बिल्कुल सही हो जाएगा। चांदी पर क्लोराइड का लेप बन जाता है, तो ध्यान देना ए जी सी एल, तो ए जी सी एल का मतलब होता है सिल्वर क्लोराइड। दोस्तों सिल्वर क्लोराइड ध्यान देना ऐसा कंपाउंड है चांदी का कि सिल्वर सिल्वर क्लोराइड से फोटोग्राफिक प्लेट बनती है। क्या बनती है? फोटोग्राफिक प्लेट बनती है सिल्वर क्लोराइड से। और एक और होता है ए जी बी आर, क्या होता है? A G B R silver bromide. और सिल्वर ब्रोमाइड से क्या बनता है? सिल्वर ब्रोमाइड से बनता है फोटोक्रोमेटिक ग्लास, जिसको फोटोक्रोमेटिक कांच कहते हैं। और फोटोक्रोमेटिक कांच ऐसा कांच है जिससे धूप का चश्मा बनता है। और ध्यान देना एक कंपाउंड इसका और होता है ए जी आई। और दोस्तों ए जी आई यानी कि सिल्वर आयोडाइड, और सिल्वर आयोडाइड ऐसा कंपाउंड है जिससे कृत्रिम वर्षा कराने के लिए बादलों का निर्माण किया जाता है। तो चांदी के कुछ प्रमुख यौगिक हैं। और ध्यान देना दोस्तों जब जो है A G N O three क्या होता है? ये होता है स्याही बनाने में, रंगों को पक्का करने में। ए जी टू एस या सिल्वर सल्फाइड होता है जिससे चांदी काला पड़ जाता है। A G C L silver chloride, तो इससे फोटोग्राफिक प्लेट बनती है। A G B R silver bromide, तो इससे फोटोक्रोमेटिक कांच बनता है। ए जी आई सिल्वर आयोडाइड दोस्तों, इससे क्या बनता है? इससे कृत्रिम वर्षा के लिए बादल बनता है। क्वेश्चन कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है। आगे देखिए, पौधों में फ्लोएम का मुख्य मुख्यतः जिम्मेवार है, यानी पौधों में फ्लोएम क्या करता है? तो ध्यान देना, पहली बात फ्लोएम है क्या दोस्तों? फ्लोएम एक प्रकार का टिश्यू है। क्या है? एक प्रकार का ऊतक है, यानी कि टिश्यू है। और फ्लोएम ऐसा ऊतक है, एक फ्लोएम और एक जाइलम। पौधों में दो ऊतक होते हैं प्रमुख रूप से, एक फ्लोएम होता है और एक क्या होता है? जाइलम होता है। ध्यान देना, इनका प्रयोग पूछता है। तो भाई जो ऑप्शन दिया गया है, आहार वहन के लिए, अमीनो अम्ल के वहन के लिए, जल वहन के लिए और ऑक्सीजन वहन के लिए। तो ध्यान देना यहाँ पर फ्लोएम का कार्य पूछा गया है। दरअसल होता क्या है, जो पौधे होते हैं, पौधों का भोजन उनकी पत्तियों में बनता है। कहाँ बनता है? पौधों का भोजन उनकी पत्तियों में बनता है दोस्तों। तो ध्यान देना, तो पौधों का भोजन पत्तियों में संचित रहता है, किस रूप में? स्टार्च के रूप में। और पौधे के इसी भोजन को फ्लोएम नामक ऊतक पौधे के सभी भागों में पहुंचा देता है। इस बात को ध्यान देना, यही प्रश्न पूछ रहा है कि फ्लोएम क्या करता है, तो क्या करेगा? आहार वहन करता है, यानी कि पौधे की पत्ती में बने हुए भोजन को पौधे के सभी भागों में ट्रांसपोर्टेट कौन करता है? तो ये कौन करता है? फ्लोएम करता है। फिर आगे है जाइलम। दोस्तों जाइलम क्या होता है? जा से जाइलम और जा से क्या होता है? जल। तो जल के ट्रांसपोर्ट के लिए जाइलम जिम्मेदार होता है।
जल और खनिजों का परिवहन पौधों में कौन करता है? जाइलम करता है। ध्यान देना, दोनों अपने आप में मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आइए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न दिया गया है, निम्नलिखित में से सबसे बड़ा कोशिकांग क्या होता है? सबसे बड़ा कोशिकीय अंग क्या है दोस्तों, ये आपका प्रश्न है। देखिए अगर यहां दिया गया गुणसूत्र तो बिल्कुल नहीं, माइटोकॉन्ड्रिया जिसको पावर हाउस कहते हैं, प्लास्टिड और गाल्जी बॉडी। दोस्तों बहुत ही शानदार प्रश्न है। अगर यह क्वेश्चन बनता है कि सबसे बड़ा कोशिकीय अंग कौन सा है, अगर पूछता है ये प्लांट सेल में, तो क्या आपका सही उत्तर होगा? प्लास्टिड। और दोस्तों अगर पूछता है एनिमल सेल में, तो क्या होगा आपका? केंद्रक। क्या होगा? केंद्रक। यहां जो सही उत्तर दिया गया है वो प्लास्टिड है, और प्लास्टिड हम किसको कहते हैं? लवक को कहते हैं। तो लवक सबसे बड़ा कोशिकीय अंग होता है, लेकिन ध्यान रहे ये लवक एनिमल सेल में प्रेजेंट नहीं होता, यह केवल कहां होता है? यह केवल दोस्तों प्लांट सेल में होता है। हालांकि सबसे बड़ा कोशिकीय अंग है तो लवक को कहते हैं। और दोस्तों अगर पूछता कि जंतु कोशिका में सबसे बड़ा कोशिकीय अंग क्या है, तो आपका सही उत्तर क्या होता? केंद्रक होता। और गुणसूत्र क्या होता है? ये आनुवंशिकता का वाहक है दोस्तों, ठीक है ना। बाकी माइटोकॉन्ड्रिया को हम power house of the cell कहते हैं। गाल्जी काय है तो गाल्जी काय को हम कोशिका में ट्रैफिक पुलिस कहते हैं, इस बात का ध्यान देना आप लोग, इसको हम ट्रैफिक पुलिस कहते हैं। तो दिए गए प्रश्न के अनुसार सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका? ये होगा आपका प्लास्टिड। आगे, कोशिका की आत्महत्या की थैली किसे कहते हैं? कोशिका में आत्महत्या की थैली किसे कहते हैं? लाइसोसोम, न्यूक्लियोसोम, राइबोसोम और गल्जी गाल्जी का है। ध्यान देना दोस्तों, देखिए दरअसल एक ऐसा ऑर्गन्स, जैसे मान लीजिए कोई कोशिका होती है, हम जानते हैं कोशिका की खोज सबसे पहले किसने की? रॉबर्ट हुक ने की है। एक्चुअली में कोशिका भित्ति की खोज रॉबर्ट हुक ने की थी पहले, वहीं से कोशिका के इतिहास की शुरुआत होती है। तो कोशिका में बहुत सारे अंग होते हैं, जितनी भी क्रियाएं किसी व्यक्ति में, किसी सजीव में रोज होती हैं, वो क्रियाएं, वो सभी जैविक क्रियाएं कोशिका में अंतिम रूप से संपन्न होती हैं, है ना। तो कोशिकाएं सजीव के जीवन की आधारभूत रचनात्मक इकाई होती है दोस्तों। और ध्यान देना, कोशिका में बहुत सारे अंग होते हैं। वैसे कोशिका झिल्ली, कोशिका भित्ति और जीव द्रव्य पाए जाते हैं मुख्य रूप से। तो जीव द्रव्य में आपका लाइसोसोम, गाल्जी काय, लवक, सेंट्रोसोम, बहुत सारे अंग होते हैं। तो ध्यान देना, यहाँ कोशिका में आत्महत्या की थैली पूछ रहा है फ्रेंड्स। दरअसल लाइसोसोम जिसकी खोज किया है क्रिश्चियन डी डवे ने, और इस खोज के लिए इनको नोबेल भी दिया गया था। लाइसोसोम कोशिका में क्या करता है? एंजाइम का स्राव करता है। यह जो है कोशिका में एंजाइम का स्राव करता है, सिक्रेशन ऑफ एंजाइम, किसका वर्क होता है? लाइसोसोम का। लाइसोसोम से बीस प्रकार के पाचक एंजाइम निकलते हैं, इसलिए लाइसोसोम को हम क्या कहते हैं? डाइजेस्टिव बैग कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? डाइजेस्टिव बैग कहते हैं।
या ध्यान देना, ये क्या करता है, जो इसके डाइजेस्टिव एंजाइम होते हैं वो कोशिका में जो अपशिष्ट पदार्थ होते हैं उनका पाचन कर दे करते हैं। इस लाइसोसोम को हम डाइजेस्टिव बैग कहते हैं। और देखिए दोस्तों, होता यह है कि जब लाइसोसोम के के एंजाइम लाइसोसोम से बाहर निकल जाते हैं तो लाइसोसोम स्वतः अपने आप को नष्ट कर लेता है। इसलिए लाइसोसोम को हम क्या कहते हैं, सुसाइड बैग कहते हैं। लाइसोसोम को हम सुसाइड बैग कहते हैं, यानी इसको हम आत्महत्या की थैली भी कहते हैं दोस्तों। तो आपका सही उत्तर क्या होगा, लाइसोसोम। और ध्यान देना, जब लाइसोसोम नष्ट होता है तो खुद तो नष्ट होता है, कोशिका के सभी अंगों को भी नष्ट कर देता है। तो इसीलिए लाइसोसोम को हम एटम बॉम्ब भी कहते हैं। क्या कहते हैं, एटम बॉम्ब भी कहते हैं। ये सभी नाम किसके हैं दोस्तों, लाइसोसोम के नाम हैं। डाइजेस्टिव बैग, सुसाइड बैग और एटम बॉम्ब। और लाइसोसोम ही अंतिम रूप से नष्ट होकर के कैंसर का कारण भी बनता है। तो कैंसर का कारण क्या बनता है, लाइसोसोम बनता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, इस बात को आप लोग ध्यान में रखिएगा। आगे राइबोसोम है, तो राइबोसोम में प्रोटीन का निर्माण होता है। राइबोसोम को प्रोटीन की फैक्ट्री कहते हैं। गाल्जी काय है, कोशिकीय अंगों का प्रबंधन करता है, कोशिका में सचिव और ट्रैफिक पुलिस कहलाता है, ठीक है ना। तो इसको सचिव और ट्रैफिक पुलिस कहते हैं, इसको प्रोटीन की फैक्ट्री कहते हैं, इसे पाचन की थैली, आत्महत्या की थैली और एटम बॉम्ब कहते हैं। तो सही उत्तर क्या होगा आपका, ई वाला। आइए देखते हैं अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर उनतीस है। प्रश्न नंबर उनतीस क्या पूछ रहा है कि मछलियों से संबंधित मछलियों से संबंधित अध्ययन क्या कहलाता है दोस्तों। ध्यान देना, यहां देखिए हम पढ़ हम पढ़ते हैं जो मछली होती है, मछली का लैटिन नाम क्या होता है, इक्थियो। दोस्तों फिश का लैटिन नाम क्या होता है, ये होता है इक्थियो। और अगर हम इसी के पीछे लॉजी ऐड कर दें क्या हो जाएगा, एक्थियोलॉजी। तो एक्थियो का मतलब लैटिन भाषा में क्या होता है, मछली होता है। क्या होगा ये, ये मछली होगा। और लॉजी मीन्स क्या होता है, अध्ययन। तो मछली का अध्ययन क्या हो जाएगा आपका, एक्थियोलॉजी। यही आपका प्रश्न पूछ रहा है, ध्यान देना। ऐसे ही पूछता है सर्पेटोलॉजी। तो सर्पेटोलॉजी का मतलब सर्पों का अध्ययन। दोस्तों क्या होता है, सर्पों का अध्ययन होता है सर्पेटोलॉजी। तो ऑस्टियोलॉजी अस्थियों का अध्ययन, ओडोन्टोलॉजी दांतों का अध्ययन, जेरेंटोलॉजी वृद्ध व्यक्तियों का अध्ययन, या ऑफियोलॉजी तो सांपों का अध्ययन, ऑर्निथोलॉजी तो पक्षियों का अध्ययन, या माइकोलॉजी तो कवक का अध्ययन, फाइकोलॉजी शैवालों का अध्ययन। दोस्तों मैंने अध्ययन और लॉजी पर लॉजी और कल्चर पर एक एक क्लास बनाई हुई है, उसको आप देख सकते हैं। बहुत ही आसान तरीके से मैंने वहाँ लॉजी और कल्चर को पढ़ाया है दोस्तों, आपको क्लास मिल सकती है बहुत ही आसान तरीके से, ठीक है ना। तो ध्यान देना, मछली का अध्ययन क्या होगा, एक्थियोलॉजी कहलाता है। आगे देखिए क्वेश्चन देखिए, अब अगला क्या है, अगला है निम्नलिखित में से वह कौन, वह वैज्ञानिक कौन है। ठीक, निम्नलिखित में से वह वैज्ञानिक कौन है जिसने पहली बार रुधिर परिसंचरण की व्याख्या की। तो दोस्तों ध्यान देना, यहाँ जो पहला ऑप्शन क्या है, ल्यूवेनहॉक। तो ध्यान दीजिएगा, ल्यूवेनहॉक ऐसे वैज्ञानिक हैं जिन्होंने क्या किया है, जीवाणु की खोज की है। क्या किया है, जीवाणु की खोज की है। दोस्तों हार्वे, हार्वे ने सबसे पहले क्या बताया, परिसंचरण तंत्र यानी कि ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम। तो सबसे पहले दोस्तों हार्वे ने क्या किया था, हार्वे ने रुधिर के परिसंचरण के बारे में बताया। और मेंडल ने क्या किया दोस्तों, मेंडल ने यह जो है आनुवंशिकता के जनक है ग्रेगर जॉन मेंडल। और डोनाल्ड रास, दोस्तों डोनाल्ड रास ने क्या किया है, मलेरिया परजीवी की खोज की है। देखिए अगर बात की जाए हार्वे के बारे में दोस्तों, तो सबसे पहले हार्वे ने क्या बताया, हार्वे ने बताया कि जो मनुष्य का रुधिर होता है वो दोहरा परिसंचरण का होता है और क्लोज टाइप का होता है। क्लोज टाइप का मतलब ये है कि मनुष्य का रुधिर हमेशा रुधिर वाहिनियों में रहता है, उससे बाहर नहीं जाता। और दोहरा कैसे होता है, एक तरफ से शुद्ध रक्त और एक तरफ से क्या होता है, अशुद्ध रक्त। तो दोस्तों इन्होंने बताया था कि परिसंचरण हमारा कैसे होता है, तो हार्वे ने बताया था, ध्यान देना, हमारे हृदय के द्वारा रुधिर का परिसंचरण होता है विभिन्न शिराओं और धमनियों के माध्यम से। हृदय में चार चेंबर होते हैं, ये पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस बात को ध्यान दीजिएगा आप लोग। तो दोस्तों यहाँ जो सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका, विलियम हार्वे। आगे देखिए, काले वस्त्रों के मुकाबले श्वेत वस्त्र शीतल क्यों होते हैं? अपने पास पहुंचने वाली सभी प्रकाश को अवशोषित करते हैं, या उनके पास जो भी प्रकाश पहुंचता है उसे परावर्तित करते हैं, या प्रकाश भेदक नहीं होते हैं, या सूर्य के प्रकाश को पूर्णतया शीतल कर देते हैं। तो डी ऑप्शन क्या है कि सूर्य के प्रकाश को पूर्णतया शीतल कर देते हैं, जो कि बिल्कुल एक अटपटा है। तो काले वस्त्रों के मुकाबले श्वेत वस्त्र क्यों अच्छे होते हैं दोस्तों? तो ध्यान देना, दरअसल होता क्या है, होता यह है कि कोई पदार्थ अगर ऊष्मा को ग्रहण करेगा तो जाहिर सी बात है वो ऊष्मा को उत्पन्न भी करेगा, है ना। जो पदार्थ ऊष्मा को ग्रहण करते हैं वह ऊष्मा को उत्पन्न भी करते हैं। तो सफेद कपड़े होते हैं वो ऊष्मा को ग्रहण नहीं करते। क्यों? देखिए जो प्रकाश होता है, जो हमारे यहाँ प्रकाश पहुंचता है वो क्या होता है, वो होता है श्वेत प्रकाश। क्या होता है? श्वेत प्रकाश। और दोस्तों श्वेत प्रकाश में सात रंग होते हैं जिनको हम क्या कहते हैं, विबग्योर कहते हैं। श्वेत प्रकाश में कितने रंग होते हैं? सात रंग होते हैं जिनको हम विबग्योर कहते हैं। तो जब ये श्वेत प्रकाश श्वेत कपड़े पर आता है तो श्वेत कपड़ा इसको एक्सेप्ट नहीं करता। भाई कपड़ा भी सफेद है, रंग भी सफेद है, जाहिर सी बात है जो कपड़े कपड़ा होगा इस रंग को अवशोषित नहीं करेगा। तो श्वेत कपड़े क्या करते हैं, सफेद प्रकाश को, श्वेत प्रकाश को या दृश्य प्रकाश को अवशोषित नहीं करते बल्कि परावर्तित कर देते हैं। अगर ये सफेद कपड़े इसको अवशोषित करते तो सातों रंगों की ऊर्जा वो कपड़ा ग्रहण करता और फिर उन ऊर्जाओं को उत्सर्जित करता जिससे गर्मी लगती है ना, पसीना होता। लेकिन सफेद कपड़े क्या करते हैं, सफेद कपड़े श्वेत प्रकाश को अवशोषित नहीं करते बल्कि परावर्तित कर देते हैं दोस्तों। और परावर्तित करने के कारण क्या होता है, सफेद कपड़े आरामदायक होते हैं। लेकिन जो काले कपड़े होते हैं वे श्वेत प्रकाश के सभी रंगों को अवशोषित कर लेते हैं और अधिक ऊष्मा उत्पन्न करते हैं, इसलिए वे कष्टदायी होते हैं। वायु में ध्वनि की चाल तीन सौ बत्तीस मीटर प्रति सेकंड होती है। यदि दाब बढ़ा दे, दाब बढ़ाकर दोगुना कर दिया जाए तो ध्वनि की चाल क्या होगी? तो दोस्तों ध्यान देना, वायु की चाल ध्वनि में, जो ध्वनि की चाल वायु में कितनी होती है, तीन सौ बत्तीस मीटर प्रति सेकंड होती है। Most important. अगर दाब बढ़ाकर ध्वनि की चाल को बढ़ा दोगुना कर दिया जाए तो दोस्तों चाल क्या होगी? क्या चाल बढ़ जाएगी ध्वनि की, या ध्वनि की चाल उतनी ही रहेगी या घट जाएगी? तो ध्यान देना, इसको हम कहते हैं भौतिक कारकों का ध्वनि की चाल पर प्रभाव। देखिए अगर हम दाब बढ़ाएं तो ध्वनि की चाल पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, अर्थात ध्वनि की चाल जितनी वायु में है, जितनी वर्तमान में है, उतना ही दाब बढ़ाने के बाद भी होगी, तीन सौ बत्तीस मीटर प्रति सेकंड ही होगी। लेकिन क्या हो यदि हम तापमान बढ़ा दें? ताप बढ़ने पर दोस्तों अगर तापमान बढ़ जाए तो ध्वनि की चाल पर क्या प्रभाव पड़ेगा? मोस्ट इंपॉर्टेंट ध्यान देना आप लोग, एक डिग्री सेल्सियस ताप बढ़ने पर बढ़ने पर ध्वनि की चाल बराबर, ध्वनि की चाल कितनी हो जाएगी, बराबर zero point six one metre per second plus तीन सौ बत्तीस मीटर प्रति सेकंड। अगर तापमान एक डिग्री सेल्सियस बढ़ेगा तो ध्वनि की चाल क्या होगी, बढ़ेगी। देखिए ध्वनि की चाल ठोस में सबसे अधिक होती है, उसके बाद द्रव में होगी, फिर गैस में होगी और निर्वात में बिल्कुल जीरो होती है। निर्वात में ध्वनि संचरण नहीं कर पाती है। तो दोस्तों अगर तापमान बढ़ाएंगे ध्वनि की चाल भी क्या होगी, बढ़ जाएगी। क्या हो अगर आर्द्रता बढ़ जाए, यह क्वेश्चन बन सकता है कि बारिश के बाद सीटी बजाने पर ध्वनि बहुत दूर तक क्यों सुनाई देती है? बारिश के बाद सीटी बजाने पर ध्वनि बहुत दूर तक क्यों सुनाई देती है, बताइए। अभी मैंने आपसे कहा कि ध्वनि की चाल निर्वात में जीरो होती है, उसके बाद सबसे अधिक ठोस में, फिर द्रव में, फिर गैस में। दरअसल क्या होता है, वर्षा के बाद क्या होता है कि वायुमंडल में जल की बूंदें टिकी होती है। जहां पर वायु में ध्वनि की चाल तीन सौ बत्तीस होती है, वहीं जल में कितनी होती है? जल में होती है चौदह सौ तिरानवे मीटर प्रति सेकंड। ये चाल कहाँ होती है? जल में होती है। जब वर्षा होगी, वर्षा के बाद वायुमंडल में जल की मात्रा अधिक होती है, तो जब वायुमंडल में जल की मात्रा अधिक होती है तो माध्यम क्या होता है? सघन रहता है। जैसे हम चिल्लाएंगे तो ध्वनि की चाल हमारी क्या होगी? बढ़ जाएगी। लेकिन अगर केवल वायु है, सघनता नहीं है या फिर आर्द्रता नहीं है, तो ध्वनि की चाल कितनी होगी? तीन सौ बत्तीस। लेकिन क्वेश्चन बनता है कि वर्षा के बाद सीटी बजाने पर ध्वनि बहुत दूर तक सुनाई देती है, क्योंकि दोस्तों उस समय आर्द्रता बढ़ जाती है और वायुमंडल में जल की मात्रा बढ़ जाती है, जिससे जल जो जैसे ध्वनि तरंगे जल पर बहुत तेज संचरण करती हैं, इसलिए बहुत दूर तक सुनाई देती है। तो ध्यान देना, दिए गए प्रश्न के अनुसार सही उत्तर क्या होगा? तीन सौ बत्तीस मीटर प्रति सेकंड हो जाएगा। आगे देखिए, इंद्रधनुष किस कारण से उत्पन्न होता है? अपवर्तन और परिक्षेपण से, प्रकीर्णन और अपवर्तन से, विवर्तन और अपवर्तन से, अपवर्तन और परावर्तन से। तो ध्यान देना दोस्तों, इंद्रधनुष प्रकाश यानी जल पर पड़ने वाली प्रकाश की बूंदों द्वारा स्पेक्ट्रम यानी कि वर्ण विक्षेपण, रंगों का सबसे अच्छा उदाहरण क्या होता है? रेनबो यानी कि इंद्रधनुष होता है। ठीक दोस्तों, इसमें क्या होता है? इसमें सातों रंग एक साथ दिखाई देते हैं। जो आपका विबग्योर होता है वो क्या होता है दोस्तों? सातों रंग क्या होते हैं इसमें एक साथ दिखाई देते हैं विबग्योर में। इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा। क्लियर? ये होता है इंद्रधनुष। ध्यान देना, जो रेनबो बनता है, जो इंद्रधनुष बनता है, ये सदैव सूर्य के विपरीत होता है और इंद्रधनुष सदैव वर्षा के बाद ही बन पाता है और सदैव सूर्य के विपरीत दिशा में बनता है। अगर सूर्य पश्चिम में है तो रेनबो कहाँ बनेगा? पूरब में बनेगा। यदि सूर्य पूरब में है तो रेनबो कहाँ बनेगा? पश्चिम में बनेगा। और रेनबो हमेशा दोपहर के पहले या दोपहर के बाद बनता है या सूर्य के अगेंस्ट बनता है। इस बात का ध्यान देना। रेनबो दो प्रकार की होती है। जो पहली होती दोस्तों, जब वर्षा की बूंदों पर पड़ने वाली प्रकाश की किरणों का दो बार अपवर्तन। क्या होगा दोस्तों? जब दो बार अपवर्तन और एक बार क्या होता है, परावर्तन होता है, तो क्या बनती है, तो बनती है प्राइमरी रेनबो, जिसमें लाल रंग अंदर होता, जो लाल रंग होता है दोस्तों वो कहाँ होता है, लाल रंग सबसे बाहर होता है और बैगनी अंदर होता है। और जब वर्षा की बूंदों पर पड़ने वाली प्रकाश की किरणों का दो बार अपवर्तन और दो बार परावर्तन होता है तो क्या बनेगी, सेकेंडरी रेनबो बनेगी। इस बात का ध्यान देना आप लोग, इसमें बैगनी रंग बाहर होता है और लाल रंग कहाँ होता है, अंदर होता है। तो धनुष जो रेनबो होती कैसे बनती है, अपवर्तन और परावर्तन के बाद। इसमें सही उत्तर क्या होगा आपका, डी हो जाएगा। आगे देखिए मृग मरीचिका। दोस्तों ये होता क्या है कि यह एक प्रकार का भ्रम होता है। पहले तो क्या दिया हुआ है, मृग मरीचिका बनने वाली प्रघटना को क्या कहते हैं, व्यतिकरण, विवर्तन, ध्रुवीकरण और पूर्ण आंतरिक परावर्तन। दोस्तों एक्चुअली में क्या होता है, ये पूर्ण आंतरिक परावर्तन, जैसे हीरे का चमकना भी पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है, हीरे का चमकना या चिटके हुए कांच का चमकना, कालिख किए हुए गोले का चमकना या ऑप्टिकल फाइबर, ये सभी में क्या होता है, प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है। ऑप्टिकल फाइबर वाला इस बार पीसीएस प्रीलिम्स की परीक्षा में आ चुका है। ये सभी क्या होता है दोस्तों, सभी प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना के द्वारा ही हो पाता है। ध्यान दीजिएगा आप लोग। अब दोस्तों इसमें प्रश्न क्या बन रहा है कि मृग मरीचिका, एक्चुअली में यह एक भ्रम होता है। दरअसल जैसे क्या है कि अगर हम कभी, जैसे मान लीजिए दूर से आते हैं तो कोई पेड़ है तो हमको ऐसा लगता है कि जो पेड़ है इस पेड़ का प्रतिबिंब उल्टा बना दिखाई देता है। जैसे मान लीजिए ये घटना रेगिस्तान में ही होती है, यहाँ तो नहीं होती। या फिर जब हम कभी रोड पर चलते हैं यहाँ पर, तो जहाँ पेड़ों की छाया होती है ना धूप के मौसम में, उस पेड़ों की छाया के पास हमको जल दिखाई देता है। जैसे मान लीजिए कोई यह पेड़ है दोस्तों, दूर से क्या होगा, हमको उल्टा दिखाई पड़ेगा ऐसा, और जहां ये वृक्ष दिखाई पड़ेगा यहाँ जल होता है दोस्तों। तो ध्यान देना, जैसे मान लो कोई व्यक्ति यहाँ से देख रहा है तो इस पेड़ का उसे उल्टा प्रतिबिंब दिखाई देगा और जहां पर प्रतिबिंब बनेगा वहां पर क्या होगा, जल दिखाई देता है। दोस्तों इसी घटना को हम क्या कहते हैं, मृग मरीचिका बोलते हैं। दरअसल होता क्या है कि जब प्रकाश की किरणें सघन माध्यम से विरल माध्यम में आती हैं तो अभिलंब से क्या होता है, दूर हटती हैं, है ना। और अगर मान लीजिए हम लोग आपतन कोण के मान को बढ़ाते हैं तो अपवर्तन कोण भी क्या होता है, बढ़ता है। जब अपवर्तन कोण दोस्तों बढ़ता है तो एक समय ऐसा आता है जब अपवर्तन कोण का मान नब्बे अंश होता है और नब्बे अंश का मान जब अपवर्तन कोण का होगा तो हम उस आपतन कोण को क्रांतिक कोण कहेंगे। क्लियर? तो ध्यान देना, ये प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन कब होगा, देखिए अब यहाँ बनता है क्रांतिक कोण, ये आपतन है, ये अपवर्तन, ये एंगल I angle are है। तो जब ये नब्बे अंश होता है ना, तो इसको हम कहते हैं क्रांतिक कोण, ठीक है, तो इसको, इसको हम कहते हैं क्रांतिक कोण। यदि हम आपतन कोण के मान को क्या करते हैं, क्रांतिक कोण से भी अधिक करते हैं, तो प्रकाश किरणें जिस माध्यम से आई थी उसी माध्यम में वापस लौट जाती हैं। इसी को हम कहते हैं प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन। दोस्तों ध्यान देना, जब यहाँ बार बार क्या होगा, अपवर्तन होगा, ठीक है ना, ऐसे अपवर्तन होगा, फिर क्रांतिक कोण बनेगा, और जब व्यक्ति और दूर होगा तो क्या होगा, उसकी आंखों में सीधे यहाँ पर पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है, जिससे यह वृक्ष क्या होता है, उल्टा दिखाई देता है। ध्यान देना, प्रकाश का एक वीडियो इसके पहले आ चुका है, उसमें सारे पॉइंट्स आपको बताए गए हैं। दोस्तों इसमें जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन, ठीक है ना, इस बात को आप लोग ध्यान दीजिएगा। मृग मरीचिका या लूमिंग या फिर हीरे का चमकना, चिटके हुए कांच का चमकना, या फिर इसके अतिरिक्त पूछता है कि आ, कालिक किए हुए गोले का चमकना, ये सभी क्या होता है दोस्तों, ये सभी प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है। अब देखिए सोने को किसमें घोल सकते हैं, सल्फ्यूरिक एसिड में, यानी क्वेश्चन क्या है, H two S O four में क्या हम सोने को घोल सकते हैं। ध्यान देना, सोना एक बहुत ही दोस्तों कठिन विलायक है, नाइट्रिक अम्ल में यानी कि एच एन ओ थ्री में, या फिर सल्फ्यूरिक अम्ल और नाइट्रिक अम्ल के मिश्रण में, या नाइट्रिक अम्ल और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के मिश्रण में। ध्यान देना, H N O three plus three H C L ये बनता है अम्लराज, इसको कहते हैं अम्लराज यानी एक्वारेजिया। दोस्तों अम्लराज ऐसा पदार्थ है जिसमें सोना क्या होता है, बहुत आसानी से घुल जाता है, और यहाँ जो H two S O four है इसको अम्लों का राजा कहते हैं, इसमें सोना आसानी से घुल नहीं पाता, लेकिन अम्लराज में सोना, हीरा, चांदी, प्लेटिनम, कोई भी आकृष्ट धातु हो आसानी से इस अम्लराज में घुल जाती है। तो सही उत्तर क्या होगा आपका, नाइट्रिक अम्ल। दोस्तों नाइट्रिक अम्ल में आसानी सोना घुल सकता है, ठीक है ना। आगे देखिए, आगे फोटोक्रोमेटिक कांच किसकी उपस्थिति कारण बनता है या काला रंग होने से गुणधर्म होता है। फोटोक्रोमेटिक कांच में किसकी उपस्थिति के कारण काला रंग होने का गुणधर्म होता है, यानी फोटोक्रोमेटिक कांच का प्रयोग डे नाइट के चश्मे में होता है, धूप के चश्मे में होता है। तो डे नाइट का रंग जो चश्मा होता है फोटोक्रोमेटिक कांच का, वो काला क्यों होता है, प्रश्न ये। जैसे ही व्यक्ति धूप में आता है चश्मा क्या होता है, काला पड़ जाता है। तो कैसे काला होता है दोस्तों, यही क्वेश्चन पूछ रहा है। तो ध्यान देना उसमें क्या मिला होता है, सिल्वर ब्रोमाइड यानी कि ए जी बी आर, या फिर सिल्वर ऑक्साइड ए जी ओ, या सिल्वर नाइट्रेट ए जी एन ओ थ्री, या सिल्वर क्लोराइड ए जी सी आर। तो दोस्तों ध्यान देना ए जी सी एल होता है। ध्यान देना सिल्वर ब्रोमाइड का प्रयोग फोटोक्रोमैटिक कांच में करते हैं। क्यों? क्योंकि जैसे वो कांच धूप में आता है तुरंत काला हो जाता है, उसको हम धूप का चश्मा भी कहते हैं। तो सिल्वर ब्रोमाइड क्या होगा, इसका सही उत्तर कहा जाएगा। आगे देखिए आप लोग, पुरुष में पुरुषत्व के कारण, पुरुष में पुरुषत्व के लिए कौन सा गुणसूत्री संयोजन उत्तरदायी होता है? तो ध्यान देना भाई, गुणसूत्र यानी क्रोमोसोम। दोस्तों क्रोमोसोम की खोज सबसे पहले स्ट्रासबर्गर ने की है। और जो क्रोमोसोम दोस्तों होता है, गुणसूत्र होता है, खोज कौन किया है? खोज किया है स्ट्रासबर्गर ने। ध्यान देना, इसकी खोज कौन किया है? स्ट्रासबर्गर ने किया है। और नाम कौन दिया है? वाल्डेयर ने दिया हुआ है। नाम कौन दिया दोस्तों? नाम दिया है वाल्डेयर ने। और ध्यान देना इसके दो गुण होते हैं। पहला क्या होता है? पहला इसका कार्य होता है पैतृक लक्षण का वाहक का निर्धारण, यानी कि पैतृक लक्षणों का निर्धारण कौन करता है? गुणसूत्र करता है। एक पॉइंट और दोस्तों बनता है कि लैंगिक गुणों का निर्धारण, लैंगिक गुणों का निर्धारण कौन करता है? यह भी गुणसूत्र करता है। ध्यान देना मनुष्य में कितना होता है? कुल होता है छियालीस गुणसूत्र, अर्थात तेईस पेयर। हम कह सकते हैं कि तेईस जोड़ी, तेईस पेयर, यानी कुल कितने होते हैं? कुल होते हैं छियालीस। दोस्तों अगर मेल है, कोई आदमी है, उसमें क्या हो जाएगा? बाईस प्लस एक्स वाई, ठीक है ना। अगर कोई फीमेल है तो उसमें कितना होगा? फीमेल में होगा बाईस प्लस एक्स एक्स। कितना होगा? बाईस प्लस एक्स एक्स। ध्यान देना ये बाईस क्या है? बाईस समजात है महिलाओं और पुरुषों में बराबर होते हैं, इसको हम कहते हैं ऑटोसोम। लेकिन जो एक्स वाई है और एक्स एक्स है, यही डिफरेंट पैदा करता है मेल और फीमेल के लैंगिक गुणों में। और दोस्तों यही होता है लैंगिक लक्षणों को उत्पन्न करने वाला। तो एक्स वाई है तो क्या हो जाएगा? पुरुष, और एक्स एक्स क्या हो जाएगा? फीमेल। तो यहाँ सही उत्तर क्या होगा? एक्स वाई होता है पुरुष में। ठीक है दोस्तों, ध्यान देना इसमें बाईस क्या है? ऑटोसोम, और यहाँ जो एक्स वाई है या एक्स एक्स है ये होता है हेट्रोसोम। यही एक्स वाई और एक्स एक्स से अंतर पैदा होता है, ठीक है ना।
अगला है प्रश्न नंबर सैंतीस, मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दोबारा विकसित होते हैं? तो ध्यान देना दोस्तों, जो दांत होते हैं कैल्शियम और फास्फोरस के बने होते हैं। कैसे बनते हैं? कैल्शियम और फास्फोरस के बने होते हैं। दांत फास्फोरस के कारण क्या होते हैं? मजबूत होते हैं, और फ्लोराइड की कमी से दांत काले पड़ जाते हैं, और फ्लोराइड के बढ़ने से दोस्तों दांत झड़ भी जाते हैं। और दांत हमारे अलग अलग प्रकार के होते हैं, विषम प्रकार के होते हैं। दांत को विषमदंती कहते हैं। और दांत हमारे दोस्तों जो होता है जबड़े के गर्त के अंदर से निकलते हैं, तो दांत को हम कहते हैं गर्तदंती, थीकोडोंट कहते हैं। और दांत एक बार टूटते हैं दोबारा निकलते हैं, तो दांतों को हम द्विबार दंती अर्थात डिफियोडोंट कहते हैं। तो मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? तो ध्यान देना बीस दांत ऐसे दोस्तों होते हैं जो दो बार निकलते हैं। क्लियर? एक बार टूटते हैं दोबारा निकलते हैं, तो बीस दांत ऐसे होते हैं जिनको अस्थाई या दूध के दांत भी कहते हैं। इनको हम अस्थाई भी कहेंगे और इनको हम दूध के दांत भी कहेंगे। इन्हीं को हम टीथ ऑफ मिल्क यानी कि दूध के दांत भी कहते हैं। इस बात का आप लोग अच्छी तरह से ध्यान दीजिएगा। अगर ऐसा पूछता है कि अस्थाई दांत कितने होते हैं, कुल बत्तीस होते हैं, ठीक है ना दोस्तों। बारह वर्ष तक बीस दांत निकलते हैं, उन्नीस वर्ष तक कुल अट्ठाईस निकलते हैं, उन्नीस वर्ष के बाद बत्तीस निकलते हैं, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं। अगला है अगला है रुधिर दाब मापक यंत्र कौन सा है, यानी ब्लड प्रेशर, रक्त दाब को कैसे मापते हैं। दोस्तों ब्लड प्रेशर यानी कि रक्त दाब होता क्या है, तो ध्यान देना, हमारे शरीर में रुधिर का परिसंचरण होता है और रुधिर के द्वारा ही शरीर में ऑक्सीजन का आवागमन होता है। अगर ऑक्सीजन का अगर ब्लड नहीं होता तो ऑक्सीजन क्या होता, वो पूरी बॉडी में फैल नहीं पाता। ध्यान देना, क्वेश्चन पूछता है कि रक्त क्या है। दोस्तों रक्त तरल संयोजी ऊतक है, लिक्विड कनेक्टिव टिश्यू है, और एक वयस्क मनुष्य में रक्त की मात्रा पाँच से छह लीटर होनी चाहिए। रक्त का अध्ययन हिमेटोलॉजी होता है। रक्त के निर्माण की क्रिया हिमेटोपोइसिस होती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इस बात को ध्यान देना। रक्त का पी एच मान सात दशमलव चार होता है दोस्तों, एग्जैक्ट बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और अगर क्वेश्चन ऐसा बनता है कि रक्त को ब्लड बैंक में कब तक रखते हैं, तो लगभग छह हफ्ते तक, यानी कि बयालीस दिन तक, ठीक है ना। चार से छह डिग्री सेल्सियस औसत तापमान पर दोस्तों सोडियम साइट्रेट और ई डी टी ए को मिला करके। क्वेश्चन बनता है कि एक यूनिट में कितना ब्लड होता है, तो पहले चार सौ पचास था, लेकिन वर्तमान में जो ब्लड बैग होता है उसमें एक यूनिट में कुल तीन सौ पचास एम एल ब्लड आ पाता है। जो रक्त होता है, रक्त का निर्माण अस्थिमज्जा में होता है, लेकिन एक शिशु के अंदर या सॉरी दोस्तों भ्रूणावस्था में जब शिशु माँ के गर्भ में होता है तो वहाँ रक्त का निर्माण यकृत में होता है, प्लीहा में भी हो जाता है। इस बात का ध्यान देना। तो पूछ रहा है ब्लड प्रेशर, तो ध्यान देना जब रुधिर का संचार पूरे शरीर में होता है तो दोस्तों जब हमारा हृदय दबता है तो क्या करता है, ब्लड को हर जगह भेजता है, तो उस समय दबाव क्या होता है, अधिक होता है। और ध्यान देना, रक्तदाब का मापन धमनियों द्वारा होता है, सिराओं से नहीं होता, धमनियों से होता है। रक्तदाब को मापने के लिए इस स्फिग्मोमैनोमीटर का प्रयोग करते हैं। रक्तदाब दो प्रकार का होता है, एक होता है सिस्टोलिक, क्या होता है, सिस्टोलिक, जिसे हम कहते हैं प्रंकुचन। जब हृदय हमारा दबता है तो बहुत ही दबाव के साथ पूरे ब्लड को बॉडी में भेजता है, उसको हम कहते हैं सिस्टोलिक। वो कितना होता है, एक सौ बीस एम एम एच जी होता है, ये होता है सिस्टोलिक। और दोस्तों जब हमारा हृदय फैलता है तो रक्त को क्या करता है, पूरे बॉडी से खींचता है, उसको हम कहते हैं अनुशिथिलन, यानी कि डायस्टोलिक। और डायस्टोलिक कितना होता है, ये होता है अस्सी एम एम एच जी। तो ध्यान देना, हमारा बी पी एक सौ बीस के ऊपर नहीं और अस्सी के नीचे नहीं, इसके भी ऊपर जाएगा तो प्रॉब्लम होगी, नीचे आएगा तब भी क्या होगी, प्रॉब्लम होगी। दोस्तों जब हम ऊंचाई पर चढ़ते हैं, है ना, या दौड़ते हैं, या जब हमारी उम्र बढ़ती है तो हमारा ब्लड प्रेशर क्या होता है, बढ़ जाता है। और जब हम सोते हैं तो हमारा ब्लड प्रेशर पाँच परसेंट घट जाता है। यह बात आप ध्यान देना। अगर कोई ब्लड प्रेशर का मरीज है तो उसको वायुयान में यात्रा करने से लोग रोकते हैं, क्योंकि ऊपर क्या होता है, वायु दाब कम होता है, और वायु दाब कम होने से बॉडी का ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है और व्यक्ति के नाक से रक्त निकल जाता है। इस बात का ध्यान देना आप लोग। तो दोस्तों ई सी जी क्या होता है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, इसका प्रयोग हम कहाँ करते हैं, हृदय संबंधी जांच में करते हैं। आगे है स्टेथोस्कोप, तो हृदय की ध्वनि सुनने वाला यंत्र है। जब हमारा हार्ट बीट, जब हार्ट हमारा पंप करता है तो उसको कौन सुनता है, स्टेथोस्कोप। इस स्फिग्मोमैनोमीटर दोस्तों क्या होता है, इससे ब्लड प्रेशर को मापते हैं। और आर्म बैंड क्या होता है, ये जो हमारा पल्स रेट होती है, पल्स रेट को मापने के लिए आर्म बैंड का प्रयोग हम लोग करते हैं। ठीक है, आगे देखते हैं। निम्न में से आ, आ, निम्न में से किसको आर बी सी का कब्रिस्तान कहते हैं? तो ध्यान देना भाई, आर बी सी का मतलब दोस्तों इसको हम कहते हैं इरिथ्रोसाइट। क्या कहते हैं? आर बी सी को हम इरिथ्रोसाइट कहते हैं और इसको हम कहते हैं लाल रुधिर कणिकाएं। दोस्तों आर बी सी लाल क्यों होता है? हीमोग्लोबिन से आपने पढ़ा होगा, क्योंकि हीमोग्लोबिन में आयरन होता है। जब वह आयरन अपक्रिया करता है ऑक्सीजन के साथ तो फेरस ऑक्साइड बनाता है, जिससे हमारा ब्लड कैसा होता है, लाल रंग का होता है। अगर हम बात करें हीमो बात करें अगर आपके आर बी सी की, तो ध्यान देना भाई, आर बी सी का निर्माण होता है लाल अस्थि मज्जा में, लेकिन विनाश कहाँ होता है, प्लीहा में। प्लीहा को दोस्तों हम स्प्लीन भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? हम स्प्लीन भी कहते हैं। और अगर दोस्तों आ, इसी को हम तिल भी कहते हैं, तिल्ली।
तिल्ली भी कहते हैं। ध्यान देना, इसी तिल्ली में आर बी सी की मृत्यु होती है और इसीलिए भाई इसको हम क्या कहते हैं, आर बी सी का कब्रिस्तान कहते हैं। इस बात का ध्यान देना। और दोस्तों जो हमारा लीवर होता है, भ्रूणावस्था में लीवर में हमारा आर बी सी बन जाता है। यहाँ परिशोधिका है, इसका मतलब होता है किडनी। तो किडनी को हम, किडनी में क्या होता है, रुधिर छानता है। इस बात का ध्यान देना आप लोग, ठीक है ना। तो प्लीहा को क्या कहते हैं, आर बी सी का कब्रिस्तान कहते हैं। जो आर बी सी होता है, लाल रुधिर कणिकाएं, उनका जीवन काल न्यूनतम बीस दिन, अधिकतम एक सौ बीस दिन होता है। और छह सौ आर बी सी होती तो एक डब्ल्यू बी सी रहती इस पर। इस बात का भी आप विशेष रूप से ध्यान देना, ठीक है ना। अब देखते हैं अगला प्रश्न कौन सा है। देखिए दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है, मनुष्य में श्वासोच्छ्वास यानी कि ब्रीदिंग में बाहर निकाली गई वायु की मात्रा कितनी होती है। तो ध्यान देना, बहुत ही अच्छा प्रश्न है दोस्तों कि ब्रीदिंग जब हम लोग करते हैं तो कितनी ऑक्सीजन को बाहर निकालते हैं। क्लियर, ध्यान देना, जब दोस्तों हम वायु ग्रहण करते हैं तो वायु कितनी होती है, हंड्रेड परसेंट, ठीक है ना। वायु कितनी होती है, हंड्रेड परसेंट। इसमें बहुत सारी गैसें होती हैं। होता यह है कि हम कौन कौन सी गैस अंदर लेते हैं, कौन सी अंदर लिया, कौन सी ग्रहण किया और कौन सी कितना बाहर किया, इस बात का ध्यान देना। तो दोस्तों अगर हम बात करें हंड्रेड परसेंट वायु की, तो नाइट्रोजन कितना होता है वायु में, अठहत्तर परसेंट। और दोस्तों अठहत्तर परसेंट में ग्रहण कितना किया, जीरो परसेंट, कितना बाहर किया, अठहत्तर परसेंट। जितना लिया सारा बाहर कर दिया, है ना, क्योंकि इसका कोई वर्क नहीं है बॉडी के अंदर। जितना हमने लिया नाइट्रोजन सारा हमने बाहर कर दिया। अगला आता है ऑक्सीजन। तो दोस्तों ऑक्सीजन कितना लिया हमने, इक्कीस परसेंट, कितना ग्रहण किया, चार परसेंट। देखा, केवल चार परसेंट ऑक्सीजन की आवश्यकता हमें होती है और कितना बाहर किया, सोलह, लगभग सत्रह परसेंट। और दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड कुल होती है zero point zero three percent, कितना ग्रहण किया, जीरो परसेंट, कितना बाहर किया, फोर परसेंट। ध्यान देना, कार्बन डाइऑक्साइड को चार परसेंट बाहर करते हैं और ऑक्सीजन को सत्रह परसेंट बाहर करते हैं। और यह कार्बन डाइऑक्साइड जो अधिक मात्रा में बाहर हुई है, यह हमारी जैविक क्रियाओं के उपरांत बन जाती है, ठीक है ना। तो सही उत्तर इसमें क्या हो जाएगा आपका, अप्रोक्सीमेटली सोलह परसेंट। तो ऑक्सीजन जो हम बाहर करते हैं वो कितनी होती है, सोलह परसेंट होती है। आगे देखिए आंसू गैस है। तो दोस्तों आंसू गैस क्या है, अमोनिया, क्लोरीन, हाइड्रोजन कार्बाइड या फिर हाइड्रोजन सल्फाइड। दोस्तों ध्यान देना, यहां जो आपका दिया है अमोनिया एन एच थ्री, भाई एन एच थ्री को हम आंसू गैस कहते हैं, सही बात है, लेकिन ध्यान देना एक आंसू गैस और भी होती है C C L three N O two, जिसको हम कहते हैं क्लोरोपिक्रिन। परीक्षा में क्वेश्चन पूछा गया है कि निम्नलिखित में से आंसू गैस कौन सी है, तो हम कहते हैं क्लोरोपिक्रिन है। C C L three N O two ये भी आंसू गैस है और अमोनिया का प्रयोग भी आंसू गैस में होता है। और दोस्तों ध्यान देना क्लोरीन, क्लोरीन ऐसा तत्व है प्रबल ऑक्सीकारक, मैं बात कर रहा हूं क्लोरीन की, प्रबल ऑक्सीकारक, प्रबल अभिक्रियाशील, ठीक है ना। और दोस्तों जो आपका क्लोरीन है ये प्रबल ऑक्सीकारक है, प्रबल अभिक्रियाशील दोस्तों होता है। और ध्यान देना क्लोरीन के ही बारे में, क्लोरीन फूलों का रंग उड़ाने में प्रयोग में आता है और इसी क्लोरीन का प्रयोग चीनी का रंग सफेद करने में करते हैं। तो फूलों का रंग उड़ाने में, चीनी का रंग सफेद करने में दोस्तों, या फिर प्रबल ऑक्सीकारक या फिर प्रबल जो है अभिक्रियाशील क्लोरीन ही होती है। देखिए आगे हाइड्रोजन कार्बाइड का कोई वर्क नहीं होता है। आगे क्या है, हाइड्रोजन सल्फाइड दोस्तों है, एच टू एस होती है हाइड्रोजन सल्फाइड, तो इससे सड़े अंडे की गंध आती है। इस बात का आप लोग विशेष रूप से ध्यान दीजिए, हाइड्रोजन सल्फाइड है, सड़े अंडे की गंध आती है इसी गैस से, ठीक है ना। आगे देखिए, बारूद एक मिश्रण दोस्तों है। तो सबसे पहले देखिए बा, जो बारूद है, बारूद एक मिश्रण है किसका, ये पूछा गया है। तो ध्यान देना आप लोग, अगर हम इसकी बात करें तो बालू और टी एन टी का, टी एन टी और चारकोल का, नाइटर सल्फर और चारकोल का, सल्फर बालू और चारकोल का, तो बारूद क्या है भाई? देखिए सबसे पहले बारह सौ बयालीस में रोजर बेकन एक वैज्ञानिक थे, रोजर बेकन ने क्या किया था, सबसे पहले बारूद को बनाया था। और दोस्तों ध्यान देना, जो बारूद होता है वो नाइट्रोजन, सल्फर और चारकोल का एक मिश्रण होता है, सोलह अनुपाते तीन अनुपाते दो, ठीक है ना। ध्यान देना, सबसे पहले रोजर बेकन ने क्या किया था, बारूद को बनाया था नाइटर, सल्फर और चारकोल के द्वारा। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है भाई, सोलह अनुपाते तीन अनुपाते दो के अनुपात में इसको मिला करके सबसे पहले बारूद बनाया गया था। और ध्यान देना टी एन टी होता है ट्राईनाइट्रोटोलुइन, एक होता है टी एन जी ट्राईनाइट्रोग्लिसरीन, और ट्राईनाइट्रोग्लिसरीन को हम नोबेल तेल भी कहते हैं, यह बात भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों। एक होता है ट्राईनाइट्रोबेंजीन, जिसको हम कहते हैं टी एन बी, यह भी इंपॉर्टेंट है। बाकी आर डी एक्स होता है, आर डी एक्स का मतलब है research developed explosive, R D X को हम कहते हैं टी फोर या प्लास्टिक बॉन्डेड एक्सप्लोजिव कहते हैं, या आर डी एक्स को ही हम हेक्सोजन भी कहते हैं। और आर डी एक्स दोस्तों बहुत ही खतरनाक एक विस्फोटक होता है।
और अब देखिए दोस्तों, तो इसमें सही उत्तर क्या होगा आपका? सी हो जाएगा। नाइटर, सल्फर और चारकोल को मिलाकर सबसे पहले बेकन ने क्या किया था? बारूद को बनाया था। और एक होता है डायनामाइट, और डायनामाइट का आविष्कार किसने किया था? अल्फ्रेड नोबेल ने किया था। यह बात भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आगे देखिए, रोगियों के दांत देखने में, रोगियों के दांत देखने में चिकित्सकों द्वारा प्रयुक्त दर्पण कौन सा है? देखिए यहाँ दर्पण दे रहा है दोस्तों, दर्पण यानी कि मिरर। दर्पण दो प्रकार का होता है, है ना। तो रोगियों के दांत को देखने में दंत चिकित्सकों द्वारा किस दर्पण का प्रयोग होता है? उत्तल दर्पण, समतल दर्पण, अवतल दर्पण या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ध्यान देना भाई, दर्पण दो प्रकार का होता है। देखिए इन दोनों को हम कहते हैं गोली दर्पण। क्या कहते हैं इनको? इनको हम कहते हैं गोली, और ये क्या होता है? समतल दर्पण। तो हम कह सकते हैं कि दर्पण दो प्रकार का होता है, एक होता है समतल दर्पण और दोस्तों एक क्या होता है? गोलीय दर्पण। ठीक है ना। देखिए सबसे पहले पॉइंट यही बनता है कि दर्पण क्या होता है। तो देखिए जब कांच के एक पृष्ठ पर सिल्वर नाइट्रेट या पारे का लेप लगा करके, यहाँ क्या किया गया, एक पृष्ठ पर सिल्वर नाइट्रेट या फिर पारे का लेप लगा करके दूसरे पृष्ठ को परावर्तक बनाते हैं। इस युक्ति को हम दर्पण कहते हैं। दर्पण दो प्रकार का होता है, एक जो ऐसा दर्पण जिसकी परावर्तक सतह क्या होती है, समतल होती है, और एक ऐसा दर्पण जिसकी परावर्तक सतह कैसी होती है, गोलीय होती है। अर्थात हम कह सकते हैं ये दो प्रकार का होता है, एक होता है उत्तल और दोस्तों एक क्या होता है, अवतल। तो एक उत्तल होता है और एक क्या होता है, अवतल दर्पण होता है। देखिए उत्तल का मतलब होता है उभरा हुआ, ऐसा दर्पण जिसकी परावर्तक सतह सामने की ओर उभरी हुई होती है, है ना, और ऐसा दर्पण जिसकी परावर्तक सतह क्या धसी होती है। तो जिसका परावर्तक तल धसा हुआ होगा अंदर की ओर, यानी जो ऐसा होगा, है ना, उसे हम अवतल कहेंगे। जो ऐसा होगा इसे हम उत्तल कहेंगे। उत्तल दर्पण का एकमात्र प्रयोग होता है, हालांकि दो तीन होता है लेकिन पूछता एकमात्र ही है। चालक के बिल्कुल बगल में एक मिरर लगा होता है जिससे वो साइड देखता है। तो चालक की सीट के बगल में साइड मिरर में क्या होता है, उत्तल दर्पण होता है। और एक जगह और जो रोड पर स्ट्रीट लाइट लगी होती है, परावर्तक लैंप लगा होता है, सोडियम लैंप लगा होता है, उसमें भी उत्तल दर्पण ही प्रयोग होता है। लेकिन ध्यान देना, जो अवतल दर्पण होता है, इसको आप अच्छी तरह से नोट करेंगे, जो अवतल दर्पण होता है देखिए वो होता कहां कहां पर दोस्तों। पहला तो जो सर्च लाइट होती है, टॉर्च में जो सर्च लाइटें होती हैं, जो टॉर्च होता है, टॉर्च में क्या होता है भाई, टॉर्च में दोस्तों होता है अवतल दर्पण। क्या होता है दोस्तों, टॉर्च में होता है अवतल दर्पण। या इसके अलावा गाड़ियों की हेडलाइट, तो गाड़ियों की हेडलाइट में क्या होता है, अवतल दर्पण होता है। तो हम कह सकते हैं पहला टॉर्च, दूसरा हेडलाइट, गाड़ियों की हेडलाइट, इसको हम टॉर्च को हम सर्च लाइट भी कहते हैं, हेडलाइट। या देखिए कहाँ होता है, टेबल लैंप में। कहाँ होता है, टेबल लैंप में भी होता है इसका प्रयोग। और इसका प्रयोग कहाँ होता है, जो नाई होते हैं वो कहाँ करते हैं, दाढ़ी बनाने में, है ना, सेव करने में, ठीक है ना। आगे देखिए कहाँ होता है, ये होता है आंख, कान, गला, दांत के डॉक्टर। तो ध्यान देना भाई, आंख, कान, नाक, गला के डॉक्टर द्वारा अवतल दर्पण का ही प्रयोग किया जाता है। और जहां बात उत्तल दर्पण की, चालक के सीट के बगल में और रोड पर लगे परावर्तक लैंप में अवतल दर्पण का प्रयोग हम करते हैं दोस्तों। और ध्यान देना, समतल दर्पण का प्रयोग भी कभी कभी जो है वस्तुओं को देखने में होता है, इस बात का भी आप विशेष रूप से ध्यान दीजिएगा। तो इसमें जो सही उत्तर होगा आपका क्या हो जाएगा, रोगियों के दांत को देखने में दंत चिकित्सकों द्वारा कौन सा दर्पण प्रयुक्त होता है, तो ध्यान देना आप लोग, अवतल दर्पण इसका सही उत्तर हो जाएगा। अब दोस्तों क्या है, क्वेश्चन नंबर चौवालीस है दृष्टिदोष मायोपिया। इस मायोपिया को हम क्या क्या बोलते हैं, मायोपिया को हम कहते हैं शॉर्ट साइडनेस, या इसी को हम कहते हैं निकट दृष्टिदोष। निकट दृष्टिदोष वाला व्यक्ति देख सकता है, बहुत ही अच्छा प्रश्न दोस्तों है। निकट दृष्टिदोष वाला व्यक्ति देख सकता है नजदीक की स्थिति, नजदीक स्थित वस्तु को स्पष्ट रूप से, या दूर स्थित वस्तु को स्पष्ट रूप से, या निकट स्थित वस्तु को, निकट नजदीक एवं दूर स्थित वस्तुओं को दोनों स्पष्ट रूप से, और ना ही नजदीक की ना ही दूर की। इस बात को आप लोग ध्यान देना। अगर नजदीक की वस्तु को स्पष्ट देख पा रहा है तो वह क्या उसको हो जाएगा दोस्तों, तो हम कहेंगे उसको है निकट दृष्टि दोष, यानी उसको है मायोपिया। दरअसल क्या है ना, नाम इसमें उल्टा होता है, इस बात का ध्यान देना आप लोग। नाम क्या होता है, उल्टा होता है। अगर पास की वस्तु को देख पा रहा है तो निकट की दृष्टि क्या है, बिल्कुल स्पष्ट है, निकट में कोई दृष्टि दोष नहीं है, वो दूर में दोष है। तो यहाँ क्या दिया है, मायोपिया, यानी कि निकट दृष्टि दोष में क्या होता है दोस्तों, देख सकता है तो नजदीक की वस्तु को साफ साफ देख पाएगा। तो निकट दृष्टि दोष का मतलब है कि निकट दृष्टि में कोई दोष नहीं है, दोष दूर की दृष्टि में है। तो यानी पहला क्या होगा, मायोपिया। फिर क्या, दूर की वस्तु को स्पष्ट रूप से देखना, ये क्या होता है दोस्तों, ये होता है हाइपरमाइट्रोपिया, जिसको हम कहते हैं दूर दृष्टि दोष, हाइपरमेट्रोपिया। ये क्या होता है, ये होता है दूर दृष्टि दोष। और एक और है नजदीक एवं दूरों की वस्तु को स्पष्ट रूप से। तो दोस्तों ध्यान देना, ये कुछ भी नहीं होता है, और ना ही नजदीक की वस्तु ना ही दूर की वस्तु, ये क्या होता है, ये होता है दोस्तों जरा दृष्टि दोष, जरा दृष्टि दोष।
इसे कहते हैं presbyopia, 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 ध्यान देना। तो अगर व्यक्ति निकट की वस्तु को स्पष्ट देख पा रहा है, उसमें निकट दृष्टि दोष क्या है? अगर निकट की वस्तु को स्पष्ट देख पा रहा है दोस्तों क्या है, उस व्यक्ति में निकट दृष्टि दोष है, जिसके उपचार के लिए हम लोग अवतल लेंस क्या करते हैं, अवतल लेंस का प्रयोग हम लोग करते हैं। और ध्यान देना, अगर व्यक्ति दूर की वस्तु को स्पष्ट देख पा रहा है तो उसमें दूरदृष्टि दोष है, जिसके लिए हम लोग क्या करते हैं, उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं। और दोस्तों अगर व्यक्ति ना तो पास देख पा रहा है ना तो दूर देख पा रहा है, उसमें क्या है, यानी उसकी दृष्टि बिल्कुल खत्म हो गई, लेकिन उसका नाम क्या, उल्टा नाम दिया, जरा दृष्टि दोष। तो दोस्तों ध्यान देना, इसमें हम लोग क्या करते हैं, इस पे हम लोग द्विफोकसी लेंस का प्रयोग करते हैं। कौन सा लेंस? द्विफोकसी लेंस, जिसको हम कहते हैं बाईफोकल लेंस। और दोस्तों एक और होता है, एक होता है स्टैग्मेटिज्म, जिसको हम कहते हैं अबिंदुकता। क्या कहते हैं? अबिंदुकता कहते हैं, एस्टिग्मेटिज्म कहते हैं इसको हम लोग, इसको हम कहते हैं एस्टिग्मेटिज्म। अगर किसी व्यक्ति को एस्टिग्मेटिज्म हुआ है तो क्या होता है, व्यक्ति ऐसे मतलब आसपास की वस्तु को देख पाएगा लेकिन ऊपर नीचे नहीं देख पाता है। तो ध्यान देना, इसके लिए क्या होता है, इसके लिए दोस्तों सिलेंडरी यानी कि बेलनाकार लेंस, बेलनाकार लेंस, सिलेंड्रिकल लेंस का प्रयोग किया जाता है, इस बात का ध्यान देना। तो दृष्टि मायोपिया वाला व्यक्ति क्या होता है, नजदीक की वस्तु को स्पष्ट रूप से देख पाता है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका, ए सही होगा। आगे देखिए, मानव शरीर की कौन सी ग्रंथि एक साथ अंतःस्रावी और बहिःस्रावी दोनों का कार्य करती है दोस्तों? तो ध्यान देना, अग्नाशय, यकृत, पीयूष और थायराइड। तो दोस्तों क्वेश्चन क्या है कि मानव शरीर की वह कौन सी ग्रंथि है जो दोनों काम करती है? तो ध्यान देना, बाह्यस्रावी ग्रंथियां तीन प्रकार की होती हैं। बाह्यस्रावी ग्रंथियां ऐसी ग्रंथियां हैं जो एन, जो एंजाइम का स्राव करती हैं, और अंतःस्रावी ग्रंथियां ऐसी ग्रंथियां हैं जो हार्मोन का स्राव करती हैं। और कुछ ग्रंथियां एक या दोस्तों ऐसी ग्रंथि जो एंजाइम और हार्मोन दोनों का स्राव करे उसको हम कहते हैं मिश्रित ग्रंथि। तो ध्यान देना, यहाँ जो यकृत है ये क्या है, सबसे बड़ी ग्रंथि है। क्या है? सबसे बड़ी ग्रंथि।
तो ध्यान देना, सबसे बड़ी ग्रंथि क्या है? सबसे बड़ी ग्रंथि भी यकृत है और सबसे बड़ी बाह्यस्रावी ग्रंथि भी क्या है? यकृत है। और अग्नाशय ऐसी ग्रंथि है जो दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है। यकृत के बाद क्या है? दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि क्या है? अग्नाशय है। और दोस्तों अग्नाशय क्या है? अग्नाशय मिश्रित ग्रंथि भी है, एंजाइम और हार्मोन दोनों का स्राव करती है। इसी को हम कहते हैं मिश्रित ग्रंथि। और ये बात ध्यान देना आप लोग, अग्नाशय को ही हम मिश्रित ग्रंथि भी कहते हैं और अग्नाशय को दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि कहते हैं और यकृत को सबसे बड़ी ग्रंथि और सबसे बड़ी बाह्यस्रावी ग्रंथि भी कहते हैं। पीयूष ग्रंथि दोस्तों सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि है और पीयूष ग्रंथि को सबसे छोटी अंतःस्रावी और ओवरऑल सबसे छोटी ग्रंथि कहते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सबसे छोटी ग्रंथि भी है और ओवरऑल सबसे छोटी ग्रंथि भी है और सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि भी है। लेकिन अभी क्वेश्चन में ट्विस्ट आएगा दोस्त, ध्यान देना आप लोग। थायराइड ग्रंथि ये सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि है। सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि क्या है? थायराइड ग्रंथि है। और ध्यान देना दोस्तों आप लोग, अगर पूछता है कि सबसे छोटी बाह्यस्रावी ग्रंथि कौन सी है, तो सबसे छोटी बाह्यस्रावी ग्रंथि होती है जिसको हम कहते हैं स्वेद ग्रंथि, जो पसीने का स्राव करती है। तो ध्यान देना, सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत, सबसे बड़ी बाह्यस्रावी ग्रंथि यकृत, दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि अग्नाशय, मिश्रित ग्रंथि अग्नाशय, ठीक है। सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि तो थायराइड, और ग्रंथियों ग्रंथियों में ग्रंथि तो पैराथायराइड, सबसे छोटी ग्रंथि पीयूष ग्रंथि, सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि पीयूष ग्रंथि, सबसे छोटी बाह्यस्रावी ग्रंथि तो स्वेद ग्रंथि। तो बहुत सारे पॉइंट ग्रंथियों से बन जाते हैं। आगे देखिए, आगे थायराइड ग्रंथि का स्थान कहाँ है? तो थायराइड ग्रंथि कहाँ होती है दोस्तों? तो ध्यान देना, आपका तुरंत उत्तर आएगा ये गले में होती है। तो गले में कहाँ होती है भाई? गले में देखिए दोस्तों क्या होता है, जो गला होता है इस प्रकार से ऐसे दोस्तों गला हमारा इस तरह से होता है और इसी गले में बीच में क्या होता है, ये मान लीजिए गला हो गया इस तरह से, और इसी में दोस्तों क्या होता है, ठीक इस प्रकार देखिए ऐसे, है ना। और इसमें जो बीच वाला भाग होता है, बीच वाले भाग को हम इस्थमस कहते हैं। ये क्या है? ये इस्थमस है, यह एक उपास्थि है। तो जो आपकी थायराइड ग्रंथि है इसको हम सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कहते हैं, तो गले में होती है, ठीक है ना। देखिए ये एक यहाँ पर हो गई, एक यहाँ पर हो गई, दो होती है। तो दोनों क्या है? दोनों ये थायराइड ग्रंथि है और दोनों थायराइड ग्रंथियां इस्थमस नामक उपास्थि से, किससे?
इस्थमस नामक उपास्थि से जुड़ी होती है। यह भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर क्वेश्चन बन जाए कि थायराइड ग्रंथि किस उपास्थि से जुड़ी होती है तो ध्यान देना इस्थमस कार्टिलेज है, उपास्थि है, इसी से जुड़ा होता है और यह कंठ और श्वास नली के बीच में उपस्थित होती है। थायराइड ग्रंथियां दो होती हैं, ठीक है ना, और इसको हम सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कहते हैं। और इसी ग्रंथि में क्या होती है, इसी ग्रंथि में कुछ ग्रंथि और होती है जिसको हम कहते हैं पैराथायराइड, और पैराथायराइड को ग्रंथियों में ग्रंथि कहते हैं। क्या कहते हैं? ग्रंथियों में ग्रंथि, क्योंकि पैराथायराइड ग्रंथि कहाँ होती है? ये थायराइड ग्रंथि के बीच में धसी होती है। इस बात का ध्यान दीजिएगा आप लोग। तो थायराइड ग्रंथि कहाँ होती है? गले में होती है, ये कंठ और श्वास नली के बीच में होती है, इस्थमस नामक उपास्थि से जुड़ी होती है, है ना। आगे कांड्रा क्या करता है? कांड्रा जोड़ता है दोस्तों। तो कांड्रा किसको जोड़ता है? हड्डी को हड्डी से, पेशी को हड्डी से, या हड्डी को पेशी से, या पेशी को पेशी से। तो ध्यान देना आप लोग दोस्तों, यहां देखिए, जैसे ये हड्डी हो गई, अभी ये कोई हड्डी है, कोई बोन है, इस तरह से, है ना। तो होता यह है कि इसमें जो पहला वाला भाग होता है इसको हम बोलते हैं मसल्स। ये क्या होता है? मसल्स होता है। और ये हो गया बोन यानी कि हड्डी, और दो हड्डियों के बीच में कुछ लिक्विड पदार्थ भरा होता है, इसको हम कहते हैं लिगामेंट। क्या होता है ये? ये लिगामेंट होता है। और यह बोन और मसल्स के बीच कुछ लिक्विड होता है जो कि इन दोनों को जोड़ के रखता है, और इसको हम कहते हैं टेंडन या कॉन्ड्रा कहते हैं। टेंडन कहते हैं या कॉन्ड्रा कहते हैं, इस बात का ध्यान देना आप लोग। तो टेंडन या कॉन्ड्रा होता है। तो भाई जो टेंडन या कॉन्ड्रा है ये बोन और मसल्स के बीच में होता है। ध्यान देना दोस्तों, ये क्या करता है? ये बोन प्लस मसल्स, हड्डी को जोड़ता है किससे? मांसपेशियों से। तो हड्डियों को मांसपेशियों से कौन जोड़ता है? ये जोड़ता है कॉन्ड्रा। अगर क्वेश्चन बनता है कि बोन और बोन को कौन जोड़ता है, तो जोड़ता है लिगामेंट। तो हम कह सकते हैं बोन प्लस बोन, ये होता है लिगामेंट। ठीक। अगर क्वेश्चन ये बनता है कि कुल मसल्स कितनी होती हैं, हर कुल जो है मांसपेशियों की संख्या कितनी होती है, तो छह सौ उनतालीस होती है। क्वेश्चन बन सकता है कि सबसे छोटी पेशी कहाँ होती है, तो कान में होती है, जिसका नाम क्या है? स्टेपेडियस। और सबसे बड़ी पेशी कौन सी है दोस्तों, तो ध्यान देना सबसे बड़ी पेशी होती है सार्टोरियम, जो हमारी जांघ में होती है। और सबसे लंबी पेशी ग्लूटियस मैक्सिमस, ठीक है, ये भी कहाँ होती है? हमारी जांघों में होती है, इस बात का ध्यान देना। तो लिगामेंट जोड़ता है बोन और बोन को, और टेंडन जोड़ता है बोन और मसल्स को, इस बात का विशेष रूप से आप लोग ध्यान दीजिएगा दोस्तों। तो ये भी सही, इसमें ये भी सही, हालांकि तो चलिए इसमें जो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। क्लियर। आगे देखिए, आगे रक्त को जमने के लिए, रक्त को जमने में किस तत्व की मुख्य भूमिका होती है? तो ध्यान देना भाई, ब्लड क्लॉटिंग में मैग्नीशियम, कैल्शियम, फेरस और कॉपर। तो देखिए कैल्शियम प्रमुख रूप से आवश्यक है ब्लड को क्लॉट कराने में, या कि ब्लड को क्लॉट कराने वाले एलिमेंट और भी हैं, जैसे हम कह सकते हैं प्रोथ्रोम्बिन, क्या होता है प्रोथ्रोम्बिन या थ्रोम्बोप्लास्टिन, प्रोथ्रोम्बिन या थ्रोम्बोप्लास्टिन, या दोस्तों फाइब्रिनोजेन, फाइब्रिनोजन या थ्रोम्बिन, फाइब्रिन, ठीक है ना, या प्लेटलेट या कैल्शियम या विटामिन के। ध्यान देना, जितने भी कारक यहां लिखे गए हैं ये सभी कारक क्या होते हैं? रक्त को जमाते हैं, ब्लड क्लॉट कराते हैं। Prothrombin, thromboplastin, fibrinogen, thrombin, fibrin, platelet, calcium और विटामिन के, ये सभी क्या होते हैं? सभी रक्त को जमाने में सहायक हैं, ब्लड कोगुलेशन में सहायता करते हैं। तो कैल्शियम क्या होगा? सही उत्तर हो जाएगा इसमें। और ध्यान देना, एक प्रोटीन होती है हिपैरिन। दोस्तों हिपैरिन प्रोटीन का स्राव कहां से होता है? यकृत से होता है। यह एंटी क्लॉटिंग प्रोटीन है, यानी कि रक्त को जमने से रोकने वाली प्रोटीन क्या है? हिपैरिन है। और यहां prothrombin, thromboplastin, fibrinogen, thrombin, fibrin, platelet, calcium और विटामिन के, ये सभी रक्त को जमाने में सहायता करते हैं, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अगला प्रश्न क्या है दोस्तों? अगला प्रश्न ये है कि निम्नलिखित में से कौन सा बहुलक यानी कौन सा पॉलीमर बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने में प्रयोग में आता है या बुलेट प्रूफ खिड़की बनाने में प्रयोग में आता है दोस्तों। तो ध्यान देना, पॉलीकार्बोनेट पूछ रहा है कि कौन सा पॉलीकार्बोनेट होता है। तो ध्यान देना, पहले अगर हम बहुलक की बात करें तो ध्यान देना बहुलक देखिए, जब बहुत बड़ी संख्या में छोटे छोटे अणु मिलकर के उच्च अणुभार का एक बड़ा अणु बनाता है तो नए बने अणु को बहुलक कहते हैं, ठीक है ना। और पूरी प्रक्रिया को हम बहुलकीकरण कहते हैं। बहुलक के द्वारा हम प्लास्टिक, जो सिंथेसिस प्लास्टिक होता है, सिंथेसिस फाइबर, रबर, इन सब का निर्माण करते हैं। भाई पूछता है कि पॉलीथीन का बहुलक क्या है, तो हम कहते हैं एथिलीन है, है ना। जो एथिलीन का बहुलक क्या है, पॉलीथीन है। या फिर पॉलीविनाइल क्लोराइड किसका बहुलक है, तो हम कहते हैं विनाइल क्लोराइड का बहुलक है। पॉलीस्टायरीन किसका बहुलक है, तो स्टायरीन का बहुलक है। ठीक है दोस्तों, ऐसे पूछता है। यहां क्वेश्चन दिया गया है कि बुलेट प्रूफ खिड़की बनाने में क्या होता है, तो भाई देखिए पॉलीकार्बोनेट प्लस केवलर, केवलर क्या है, रेशा है, ये भी एक सिंथेसिस फाइबर है। वैसे अगर बात करें प्राकृतिक रेशा की तो सेलुलोज है, है ना, या फिर कॉटन होता है, या दोस्तों रैक्सीन होता है, सब क्या होता है, ये प्राकृतिक रेशा है। वहीं रेयान होता है, वो अर्ध कृत्रिम रेशा है। और आपका अगर हम बात करें दोस्तों नायलॉन क्या है, कृत्रिम रेशा है, ठीक है ना। तो ध्यान देना पॉलीकार्बोनेट, केवलर और लैमिनेटेड ग्लास, लैमिनेटेड ग्लास, ध्यान देना इन सब का प्रयोग कहाँ होता है, इन सब का प्रयोग, इनके प्रयोग से ही बुलेट प्रूफ खिड़कियां बनती हैं, ठीक है ना, पॉलीकार्बोनेट, केवलर और लैमिनेटेड ग्लास से। क्लियर दोस्तों। और ध्यान देना पॉलीस्टायरीन क्या है, एक प्रकार का थर्मोप्लास्टिक है। थर्मोप्लास्टिक ऐसा प्लास्टिक होता है जो गर्म करने पर मुलायम हो जाता है और उसी प्लास्टिक का रिसाइकिल भी होता है। जहां की पॉलीस्टायरीन की बात है तो पॉलीस्टायरीन से क्या बनता है, सीट कवर बनते हैं गाड़ियों के। आगे बढ़ेंगे, आगे है प्रश्न नंबर पचास, औषध में पीड़ानाशक के रूप में प्रयुक्त होने वाला मिश्र कौन सा होता है? यानी दोस्तों ऐसी कौन सी मेडिसिन है जिसको हम दर्द निवारक के रूप में प्रयोग करते हैं? Urotropine, chloroform, aspirin, ethyl alcohol. तो भाई ध्यान देना, इसमें जो पहले यूरोट्रोपिन और क्लोरोफॉर्म है दोस्तों, ये दोनों क्या है? ये दोनों ऐसी औषधियां हैं जिसका प्रयोग हम लोग एनेस्थेटिक के रूप में करते हैं, ठीक है ना। किस रूप में करते हैं? एनेस्थेटिक के रूप में करते हैं, यानी कि ऑपरेशन के समय बेहोश करने में करते हैं। और दोस्तों एस्पिरिन, ध्यान देना, एस्पिरिन क्या है? एस्पिरिन दर्द निवारक दवा है। क्या है ये? दर्द निवारक दवा है। इसमें जो सही उत्तर क्या होगा आपका? एस्पिरिन हो जाएगा। और एथिल अल्कोहल, दोस्तों ये है कास्ट ऑफ स्पिरिट और एथिल अल्कोहल। ऐसा अल्कोहल अल्कोहल है जिससे पेय पदार्थ, जो अल्कोहल जो शराब बनता है वो कैसे बनता है, वो इसी से बनता है और ये कुछ हद तक जो है प्रशांतक का भी कार्य करता है एथिल अल्कोहल। हालांकि अगर बात करें हम दर्द निवारक की तो यहाँ क्या होता है, एस्प्रिन का प्रयोग होता है। एस्प्रिन है, क्रो, क्रोसिन है, ये सब डिस्प्रिन दोस्तों होता है, ये सब क्या होते हैं, दर्द निवारक होते हैं। आगे, अंगूर में कौन सा अम्ल होता है? तो दोस्तों ध्यान देना, अगर हम अम्ल की बात करें तो देखो सिरके में क्या होता है, साइट सिरके में दोस्तों होता है एसिटिक अम्ल। सिरके में क्या होता है, एसिटिक अम्ल होता है। अंगूर और इमली में टार्टरिक अम्ल होता है। वहीं बात करें चींटी, लाल चींटी और बिच्छू के डंक में तो फार्मिक अम्ल होता है दोस्तों। वहीं बात करें चने की पत्ती में तो बेंजोइक अम्ल होता है और बेंजोइक अम्ल का प्रयोग खाद्य पदार्थों को सुरक्षित रखने में करते हैं। अगर बात करें हम लोग टमाटर में तो ऑक्जेलिक अम्ल होता है टमाटर में, इस बात का भी आप विशेष रूप से ध्यान देना, टमाटर में ऑक्जेलिक अम्ल होता है। और दोस्तों सोडा वाटर में, कोल्ड ड्रिंक में कार्बोनिक अम्ल होता है, इस बात का भी ध्यान देना। और अगर पूछता है कि साइट्रिक अम्ल क्या होता है तो दोस्तों साइट्रिक अम्ल होता है आपका नींबू और कहाँ होता है, नींबू और संतरे में होता है साइट्रिक अम्ल, यह भी मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अंगूर और आपका इमली में होता है टार्टरिक अम्ल दोस्तों, और दही में क्या होता है, दही में होता है लैक्टिक अम्ल। तो अंगूर और इमली की बात कर रहा है तो अंगूर और इमली में क्या होता है, ये होता है टार्टरिक अम्ल। इस बात का ध्यान देना, अंगूर और इमली में टार्टरिक अम्ल होता है। अगर हम अम्ल की बात करें तो दोस्तों अम्ल वह पदार्थ है जो अपने जलीय विलयन में H plus ion उत्पन्न करे, या फिर अम्ल वह पदार्थ है जो प्रोटॉन को दे सकता है। ध्यान देना, अम्ल स्वाद में कड़वे होते हैं, अम्ल का पी एच मान जीरो से सात के बीच होता है। और अम्ल क्या करता है दोस्तों, अम्ल नीले लिटमस को लाल कर देता है। इस बात का भी आप विशेष रूप से ध्यान दीजिएगा, ठीक है ना। चलिए, तो सही उत्तर क्या होगा इसमें, टार्टरिक अम्ल हो जाएगा। आगे है सामान्यतः सुरक्षा सामान्यतः प्रयुक्त सुरक्षा फ्यूज तार बनाई जाती है, यानी जो फ्यूज का प्रयोग करते हैं दोस्तों, फ्यूज किस तार का बना होता है, यही प्रश्न पूछ रहा है। तो ध्यान देना, जो फ्यूज होता है दोस्तों वो बनता है एक विशेष प्रकार के पदार्थ से जिसको हम टांका कहते हैं, रांगा कहते हैं। और वो कैसे बनता है, वो बनता है सीसा और टीन से बनता है। कैसे बनता है, सीसा और टीन से बनता है। उसमें सत्तर परसेंट क्या होता है, सीसा होता है, और तीस परसेंट क्या होता है दोस्तों, तीस परसेंट उसमें टीन होता है। तो सीसा और टीन से क्या बनता है, फ्यूज बनता है दोस्तों। और फ्यूज का गलनांक और प्रतिरोध दोनों क्या होता है, निम्न होता है। क्लियर? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट भाई जानते रहिए आप लोग।
जो दोस्तों जो फ्यूज होता है, सॉरी इसका इसका जो है रेजिस्टेंस हाई होता है, प्रतिरोध क्या होता है, उच्च होता है, गलनांक निम्न होता है। फ्यूज का प्रयोग क्यों करते हैं? देखिए अगर वोल्ट हाई हो रहा है, लो हो रहा है, तो ऐसे में संभावना होती है जो हमारा उपकरण होता है वो खराब हो जाता है। तो उपकरण को बचाने से रोकने के लिए फ्यूज का प्रयोग करते हैं, या उपकरण को खराब होने से बचाने के लिए हम फ्यूज का प्रयोग करते हैं। और फ्यूज कैसे बनता है? सीसा और टीन से बनता है। इसी प्रकार दोस्तों पूछता है कि पीतल कैसे बनता है, तो पीतल जिंक और तांबा से बनता है। जर्मन सिल्वर कैसे बनता है, तो जर्मन सिल्वर जिंक तांबा निकिल से बनता है, ठीक है ना। ऐसे पूछता है कांसा कैसे बनता है, टिन और तांबा को मिलाकर के कांसा बनता है, इस बात को ध्यान देना। पूछता है कि स्टेनलेस स्टील कैसे बनती है, तो लोहा, क्रोमियम और निकिल से बनता है stainless steel. Most important point है। ड्यूरालमीन कैसे बनता है, तो एल्यूमिनियम, कॉपर, मैग्नीशियम, मैग्नीज, दोस्तों क्या बनता है इससे, ड्यूरालमीन बनता है। नाइक्रोम कैसे बनता है, निकिल और क्रोमियम से नाइक्रोम बनता है। ये एलॉय का पॉइंट है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये परीक्षाओं में खूब पूछता है, ठीक है ना। देखिए तो इसमें सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका, यहां होगा टिन और लेड का बनता है, ठीक है ना। टिन और लेड से क्या बनता है, फ्यूज बनता है, ठीक है। प्रश्न नंबर तिरपन, ट्रांसफार्मर क्या है? तो भाई ट्रांसफार्मर यानी कि परिणामित्र, ट्रांसफार्मर एक स्थिर वैद्युत युक्ति है दोस्तों, जो कि माइकल फैराडे के सिद्धांत पर कार्य करता है। और ट्रांसफार्मर देखिए विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। यह प्रश्न पूछा गया है। अगर हम बात करें विद्युत चुंबकीय प्रेरण की, तो दोस्तों इसमें दो होता है, एक होता है अन्योन्य प्रेरण और दोस्तों एक होता है स्वप्रेरण। कहने का मतलब एक होता है म्यूचुअल इंडक्शन, एक होता है सेल्फ इंडक्शन। तो ट्रांसफार्मर दोनों पर कार्य करता है और ट्रांसफार्मर हमेशा एसी करंट पर ही कार्य करता है, अल्टरनेटिव पर ही कार्य करता है और कभी डीसी पर कार्य नहीं करता। अगर डीसी का प्रयोग करेंगे ट्रांसफार्मर में तो उसकी वाइंडिंग क्या होगी, जल जाएगी। तो ट्रांसफार्मर क्या है, डीसी को एसी में परिवर्तित करने वाला, बिल्कुल गलत है। ये क्या होता है भाई दोस्तों, आपने पढ़ा होगा इसके पहले, ये होता है आपका इन्वर्टर। ये क्या करता है, इन्वर्टर डीसी को एसी में कन्वर्ट करता है, एसी वोल्टता को घटाने और बढ़ाने का कार्य करता है। तो ध्यान देना दोस्तों, बिल्कुल सही बात है, ट्रांसफार्मर ऐसी युक्ति है जो एसी करंट पर कार्य करता है और ये करंट को step up to step down and step down to step up, यानी करंट को उच्च स्तर से निम्न स्तर पर और निम्न स्तर से उच्च स्तर पर करने वाला कार्य कौन करता है, तो ये ट्रांसफार्मर ही करता है। तो दिए गए प्रश्न के अनुसार सही उत्तर क्या होगा, बी। और एसी वोल्टता को डीसी में कन्वर्ट करता है भाई, ये कार्य होता है रेक्टिफायर का। और ध्यान देना रेक्टिफायर कहां लगा होता है, ये लगा होता है मोबाइल के अडैप्टर में, चार्जर में होता है। वैद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में भाई, तो ये तो होता है विद्युत मोटर। क्या होता है? विद्युत मोटर। क्लियर? आप देखिए दोस्तों, तो ध्यान देना इसमें जो सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका, ये होगा आपका बी। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है लेजर। तो भाई लेजर का पूर्ण प्रारूप क्या है? तो ध्यान देना भाई, सबसे पहले थियोडोर मैमन ने क्या किया था, थियोडोर मैमन ने लेजर की खोज की थी। और लेजर का प्रयोग हम लोग कहाँ करते हैं? संदेश भेजने में करते हैं। जो पतली सी लाइट होती है उसको लेजर बोलते हैं। इसका पूर्ण रूप क्या है, इसका फुल फॉर्म क्या है? Long amplification by stimulated emission of radiation, या फिर light amplification by stimulated emission of radiation दोस्तों, या फिर दिया गया है locally amplified stimulated emission of radiation, light amplification by stimulated emission of radio. ठीक है ना। तो ध्यान देना, फुल फॉर्म पूछ रहा है, फटाफट आप लोग उसका आंसर दीजिए। और देखिए इसमें क्या होगा, इसमें सही उत्तर क्या होगा, बी होगा। क्या होगा? बी होगा। ठीक। तो दोस्तों और एक चीज और यहां पूछता है, अगर मान लीजिए यहां कर देता मेजर का फुल फॉर्म क्या होता है, तो ध्यान देना आप लोग, बस यहीं पर केवल हम यम का मतलब माइक्रोवेव कर देंगे। क्या कर देंगे? माइक्रोवेव कर देंगे। बाकी सब क्या है, बाकी सब समान है, सब वही है। इस बात का भी आप लोग विशेष रूप से ध्यान दीजिएगा। बस एम को केवल हम माइक्रोवेव कर देंगे, बाकी यह हो जाएगा मेजर, बाकी सब क्या रहेगा, यही रहेगा। ठीक है। तो लेजर का जो फुल फॉर्म होता है वो light amplification by stimulated emission of radiation होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, है ना। सुपर कंडक्टर, तो सुपर कंडक्टर कैसा क्या होता है, इसको हम कहते हैं अतिचालक। दोस्तों अतिचालक वह पदार्थ है जो निम्न तापमान पर भी चालक की भांति व्यवहार करता है। ठीक है ना। तो देखिए यहाँ क्या दिया हुआ है, जो विद्युत करंट के प्रवाह को न्यूनतम रोधिका देते हैं, जो निम्न ताप पर विद्युत चालक करते हैं, या जो उच्च तापमान पर विद्युत का चालन करते हैं, या जो विद्युत करंट के प्रवाह को उच्च रोधिता देते हैं। मैंने कहा था अभी आपसे कि ऐसे पदार्थ जो निम्न तापमान पर भी चालक की भांति व्यवहार करते हैं, तो ध्यान देना। तो दोस्तों क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा बी वाला आंसर। और प्रमुख रूप से टाइटेनियम, क्या होता है, टाइटेनियम और नायोबियम। तो टाइटेनियम और नायोबियम सिरेमिक, नायोबियम सिरेमिक ये ऐसे एलिमेंट हैं जिनका प्रयोग हम लोग कहाँ करते हैं, सुपर कंडक्टर के रूप में करते हैं। ध्यान देना, एक पूछता है कि अर्धचालक क्या होता है, सेमी कंडक्टर क्या होता है, तो सिलिकॉन और जर्मेनियम का प्रयोग करते हैं अर्धचालकों में। और दोस्तों अर्धचालक से क्या बनता है, आई सी चिप बनता है, इंटीग्रेटेड सर्किट चिप बनता है। इस बात का भी ध्यान दीजिएगा आप लोग, ठीक ना। और क्वेश्चन यही से बनता है, सबसे अच्छा चालक क्या होता है, सर्वोत्तम चालक क्या होता है विद्युत का, चांदी, सोना, तांबा, एल्यूमिनियम होता है, ठीक है ना। चलिए तो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा है, मानव तंत्र में निम्नलिखित में से कौन सा एक पाचक एंजाइम नहीं है? दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हो, ट्रिप्सिन, गैस्ट्रिन, टायलिन और पेप्सिन। भाई तो यहां पर ट्रिप्सिन, गैस्ट्रिन, टायलिन, पेप्सिन, इनमें से कौन सा पाचक एंजाइम नहीं है? अगर हम बात करें ट्रिप्सिन की, तो दोस्तों ट्रिप्सिन कहां से निकलता है? अग्नाशय से, और ये प्रोटीन का पूर्ण पाचन करता है ट्रिप्सिन एंजाइम। आगे है टायलिन, ये निकलता है हमारे लार ग्रंथियों से, लार में होता है टायलिन एंजाइम। एक जो है दोस्तों डायस्टेज एंजाइम है जो स्टार्च को ग्लूकोज में, स्टार्च को माल्टोज में कन्वर्ट करता है। आगे है पेप्सिन, तो दोस्तों पेप्सिन क्या होता है? प्रोटीन को पेप्सिन पेप्टोन में कन्वर्ट करता है। तो यानी देखिए क्या है यहाँ पर, यहाँ पर गैस्ट्रिन को छोड़ करके सभी क्या है, पाचक एंजाइम है। तो सही उत्तर दोस्तों क्या हो जाएगा आपका, गैस्ट्रिन। गैस्ट्रिन किसी भी पाचक प्रकार का, गैस्ट्रिन किसी भी प्रकार का पाचक एंजाइम नहीं होता, तो आपका सही उत्तर क्या होगा, गैस्ट्रिन। बाकी सभी जो एंजाइम दिए गए हैं वो पाचन क्रिया में सहायक हैं। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर सत्तावन प्रश्न है, हमारे शरीर में मस्तिष्क का कौन सा भाग संवेगात्मक क्रियाओं को नियंत्रित करता है? दोस्तों तो ध्यान देना, मस्तिष्क हमारे शरीर का क्या है, ये मैनेजर होता है। एक वयस्क मनुष्य के मस्तिष्क का वजन कितना होता है? लगभग होता है चौदह सौ ग्राम। और ध्यान देना, एक महिला के मस्तिष्क का वेट कितना होता है? बारह सौ अस्सी ग्राम होता है। दोस्तों पांच वर्ष की उम्र तक पंचानवे परसेंट मस्तिष्क का विकास हो जाता है और मस्तिष्क एक आवरण से घिरा होता है जिसको क्रेनियम कहते हैं। और दोस्तों मस्तिष्क में सेरेब्रो स्पाइनल द्रव होता है जो मस्तिष्क को किसी भी आवरण से बचाता है। और ध्यान देना, मस्तिष्क में, मस्तिष्क के अंदर जो मस्तिष्क हमारा होता है साठ प्रतिशत चर्बी से बना होता है और मस्तिष्क में पूरे द्रव का लगभग सत्तर परसेंट क्या होता है दोस्तों, जल होता है। इस बात का ध्यान दीजिएगा आप लोग। और मस्तिष्क में कभी दर्द नहीं होता क्योंकि अंदर मस्तिष्क के अंदर ब्लड कभी नहीं पहुंचता, ठीक है। मस्तिष्क के तीन भाग होते हैं, अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और पश्च मस्तिष्क, ठीक है दोस्तों, ध्यान देना। अब क्वेश्चन पे आते हैं, मस्तिष्क का कौन सा भाग सेंसेशन को कंट्रोल करता है? हाइपोथैलेमस। ध्यान देना, हाइपोथैलेमस जो होता है अग्र मस्तिष्क का भाग है। देखिए जैसे मान लीजिए दोस्तों क्या है, ये हमारा मस्तिष्क है, तो मस्तिष्क में क्या होता है, तीन भाग होते हैं। अब एक अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और पश्च मस्तिष्क होता है। तो तीन भाग होता है दोस्तों। इन तीनों भागों में ये अग्र हो गया, ये मध्य हो गया, इसको हम कहते हैं फोर ब्रेन, इसको हम कहते हैं मिड ब्रेन, इसको हम कहते हैं हिंड ब्रेन। तो ध्यान देना, यहाँ जो आपका अग्र मस्तिष्क है उसका निन्यानवे परसेंट भाग क्या होता है, सेरेब्रम होता है, जिसको हम कहते हैं परामस्तिष्क। क्या होता है, सेरेब्रम या परामस्तिष्क। और एक परसेंट भाग को हम कहते हैं डाइएन्सेफेलॉन। और इसी डाइएन्सेफेलॉन में क्या होता है, डाइएन्सेफेलॉन में दो भाग होते हैं, एक होता है हाइपोथैलेमस, एक होता है थैलेमस। इस बात का भी ध्यान दीजिएगा, ठीक है ना। तो यहां पर निन्यानवे परसेंट भाग क्या हो गया, ये हो गया प्रमस्तिष्क, जिसको हम कहते हैं सेरेब्रम। और यहां जो एक परसेंट भाग क्या होता है, डाइएन्सेफेलॉन। और डाइएन्सेफेलॉन में दो चीजें होती है, हाइपोथैलेमस और थैलेमस। दोस्तों जहां हाइपोथैलेमस क्या करता है, ये हाइपोथैलेमस ताप नियामक है, तापमान को क्या करता है, स्थिर रखता है, शरीर के तापमान को कांस्टेंट रखता है। कौन, हाइपोथैलेमस। और ध्यान देना, हाइपोथैलेमस में दोस्तों यह पसीना, भूख, प्यास, गुस्सा, प्रेम, इन सभी क्रियाओं पर नियंत्रण स्थापित करता है हाइपोथैलेमस। क्वेश्चन पूछा गया है तो भूख, प्यास, प्रेम, इन सब पर नियंत्रण करने वाला भाग ये होता है हाइपोथैलेमस। देखिए आगे क्या है दोस्तों, आगे है मध्य मस्तिष्क को हम बोलते हैं तनिका, ठीक है ना। तो इसमें होता है कार्पोरा, और कार्पोरा देखने और सुनने की शक्ति का नियंत्रण करता है। आगे है थैलेमस। देखिए थैलेमस का वर्क होता है कि हमको तापमान का अनुभव कराना, कि तापमान ठंडा है कि गर्म। तो ठंडा और गर्म का अनुभव कराने वाला भाग क्या होता है, ठंडा और गर्म का अनुभव कराने वाला भाग होता है थैलेमस। जैसे थर्मस होता है ठीक वैसे थैलेमस भी होता है दोस्तों। आगे है प्रमस्तिष्क, जिसको हम कहते हैं सेरेब्रम। इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं सेरेब्रम। दोस्तों सेरेब्रम को हम बुद्धि और चतुराई का केंद्र कहते हैं। ध्यान देना, इसे ही बुद्धि और चतुराई का केंद्र कहते हैं। सेरेब्रम ऐसा भाग है जहां पर मेमोरी यानी कि स्मृति, प्रेरणा, संवेग, भावना, अनुभव, इन सभी क्रियाओं का नियंत्रण होता है। जो सेंसेशन हमारे शरीर में होता है, संवेग उत्पन्न होता है, संवेगात्मक जो संदेश होता है वो दोस्तों कहाँ होता है, तो ये होता है सेरेब्रम में। तो संवेगात्मक क्रियाएं जो होती हैं वो सेरेब्रम में ही नियंत्रित होती हैं, इस बात का ध्यान देना। और इसके अलावा सेरेब्रम में हमारी मेमोरी भी होती है, ये अग्र मस्तिष्क का भाग है। सेरेब्रम में दोस्तों अनुभव, प्रेरणा या दोस्तों किसी को समझाना जो भी होता है, ये सभी होता है सेरेब्रम में। ठीक है, तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका सेरेब्रम यानी कि प्रमस्तिष्क। आइए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न नंबर अट्ठावन। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सी शर्करा तत्काल ऊर्जा प्रदान करती है? तो ध्यान देना भाई, ये पूछ रहा है कार्बोहाइड्रेट के विषय में। कार्बोहाइड्रेट को मिलाकर के तीन प्रकार का होता है। ठीक है दोस्तों, मोनोसेकेराइड, डाइसेकेराइड, पॉलीसेकेराइड। देखिए यहाँ जो लैक्टोज है ये कहाँ होता है? इसको हम कहते हैं दुग्ध शर्करा, दुग्ध शर्करा। और ये लैक्टोज हमारे शरीर में ग्लूकोज के रूप में संचित रहता है। दोस्तों आगे है क्या है? सेलुलोज, ये पौधों में होता है। ये क्या है? पॉलीसेकेराइड है। ये कहाँ होता है? मुख्य रूप से पौधों में होता है। पौधों आ, में पाया जाने वाला कार्बोहाइड्रेट जंतु में नहीं होता। दोस्तों माल्टोज है कहाँ होता है? अनाज में होता है, अनाजों की शर्करा है। आगे है ग्लूकोज, आगे क्या है? ग्लूकोज है। तो ग्लूकोज के बहुत सारे नाम हैं, जैसे इसको बोलते हैं, ग्लूकोज को हम कहते हैं कोशिकीय ईंधन यानी कि सेलुलर फ्यूल, क्योंकि तुरंत ऊर्जा प्रदान करता है। इसे बोलते हैं source of instant energy, quick energy. Glucose को ही दोस्तों हम कहते हैं कॉर्न शुगर, क्योंकि मक्के में होता है कॉर्न शुगर। ग्लूकोज को ही हम कहते हैं ब्लड शुगर, क्योंकि हमारा ब्लड केवल ग्लूकोज को ही अवशोषित करता है। उसके बाद ग्लूकोज को ही हम कहते हैं ग्रेप शुगर, क्योंकि ग्लूकोज पके हुए अंगूर में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। तो ध्यान देना, ग्लूकोज ऐसा कार्बोहाइड्रेट है, ये मोनोसेकेराइड है, क्योंकि ये कार्बोहाइड्रेट के सिंगल अणु से बना होता है, एक ही अणु से बना होता है, और यह सरल शर्करा है। यह हमारी कोशिकाओं में घुल करके तुरंत माइटोकॉन्ड्रिया में ऑक्सीजन से अभिक्रिया करके ऊर्जा का उत्पादन करता है दोस्तों। इसीलिए हम ग्लूकोज को तुरंत ऊर्जा का स्रोत कहते हैं, सोर्स ऑफ इंस्टेंट एनर्जी भी कहते हैं। इसी को हम कोशिकीय ईंधन कहते हैं, इसी को हम कार्न शुगर कहते हैं, इसी को हम ब्लड शुगर कहते हैं, इसी को हम ग्रेप शुगर कहते हैं। ध्यान देना, ब्लड शुगर क्यों बोलते हैं? क्योंकि हमारा ब्लड केवल ग्लूकोज को अवशोषित करता है, माल्टोज गैलेक्टोज को नहीं करता है। इस बात का ध्यान देना आप लोग। तो सही उत्तर क्या होगा यहाँ पर? डी हो जाएगा। आगे अल्फा केराटिन। दोस्तों अल्फा केराटिन प्रोटीन है जो उपस्थित है रक्त में। यहाँ तो देखिए अगर ब्लड की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर होता है हीमोग्लोबिन, या ब्लड में और क्या होता है, ब्लड में प्रोथ्रोम्बिन प्रोटीन, थ्रोम्बिन प्रोटीन और fibrinogen protein, fibrin protein, heparin protein सब कहाँ होती है, ब्लड में तो मिली होती है। अगर बात करें त्वचा में दोस्तों, त्वचा में क्या होती है, त्वचा में होती है मायोसिन। क्या होती है, मायोसिन और एक्टिन होती है। मायोसिन व एक्टिन प्रोटीन कहाँ होती है, त्वचा में होती है। अगर बात करें ऊन में दोस्तों, ऊन क्या होता है, रेशा होता है, इसमें होती है फाइब्रोइन। क्या होती है, फाइब्रोइन प्रोटीन। ठीक, अब देखिए अंडों में क्या होता है दोस्तों, तो अंडों में एल्बुमिन, एल्बुमिन या ग्लोबुलिन, तो एल्बुमिन या ग्लोबुलिन प्रोटीन, ठीक है ना। इसके अलावा दोस्तों एल्बुमिन, ग्लोबुलिन, ठीक है, ये कहाँ होती है, अंडे में होती है। एक्चुअली अंडे के सफेद भाग में होती है एल्बुमिन प्रोटीन, इस बात का ध्यान देना। ग्लोबुलिन तो ये दूध में होती है, ब्लड में होती है। अंडे में क्या होती है, एल्बुमिन होती है, इस बात का ध्यान देना। अंडे के सफेद भाग में एल्बुमिन प्रोटीन पाई जाती है। और दोस्तों तो इसमें जो है, जो सही उत्तर क्या होगा कि अल्फा केराटिन। हाँ, एक बात ध्यान देना, तो त्वचा होती है, त्वचा पर बहुत सारे बाल होते हैं, नाखून होते हैं, या पशुओं के सींग भी कहाँ होते हैं, त्वचा पर दोस्तों होते हैं। तो ध्यान देना, अल्फा केराटिन प्रोटीन के द्वारा बाल, नाखून, सींग, खुर, या दोस्तों हम कह सकते हैं पक्षियों का पर, ठीक है ना, ये सभी कहाँ होता है, ये सभी होता है त्वचा पर। तो ध्यान देना, जो अल्फा केराटिन प्रोटीन है, अल्फा केराटिन प्रोटीन बाल, नाखून, पशुओं के सींग, खुर, इन सब में होते हैं। और ये सभी भाग कहाँ होते हैं, त्वचा पर होते हैं। ध्यान देना, क्वेश्चन अगर पूछ लिया कि गेहूं में कौन सा प्रोटीन, कहोगे ग्लूटीन। मक्का में जीन प्रोटीन, मक्का में कौन सी, जीन प्रोटीन। जौ में हार्डिन प्रोटीन, मांसपेशियों में एक्टिन प्रोटीन और मायोसिन प्रोटीन, दाल में प्रोलामिन प्रोटीन, कपास में दोस्तों गोसेपिन प्रोटीन, मकड़ी के जाले और रेशम में गोस आपका जो है फाइब्रोइन प्रोटीन, ठीक है, दूध में कैरोटीन प्रोटीन, केसीन प्रोटीन, अंडे में एल्बुमिन प्रोटीन। तो ऐसे बहुत सारे प्रोटीन हैं जहां से प्रश्न बन जाते हैं, ठीक है ना। आइए बढ़ते हैं, अगला प्रश्न हमारा कौन है, आज का अंतिम प्रश्न आपका है, रेक्टिफायर का प्रयोग किया जाता है। देखिए रेक्टिफायर एक ऐसा यंत्र है, एक ऐसा मशीन है जो लगा होता है दोस्तों एडाप्टर में, ठीक है, जिससे हम मोबाइल और कंप्यूटर को चार्ज करते हैं। तो रेक्टिफायर का प्रयोग करते हैं उच्च वोल्टेज को निम्न करने में। ध्यान देना, ये ट्रांसफार्मर का कार्य है। तो ये किसका कार्य है, ये ट्रांसफार्मर का कार्य है। निम्न वोल्ट को उच्च वोल्ट में करना भाई, ये भी ट्रांसफार्मर का ही कार्य है दोस्तों, इस बात का ध्यान देना। डी सी को ए सी में बदलना, डी सी को ए सी में बदलना, ये कार्य होता है किसका? ये कार्य होता है इन्वर्टर का। तो ए सी को डी सी में कन्वर्ट करना, इस बात का ध्यान देना, ए सी को डी सी में कन्वर्ट करना ये कार्य किसका होता है? ये कार्य होता है रेक्टिफायर का दोस्तों। तो ध्यान देना, साठ प्रश्नों के एक महत्वपूर्ण मैराथन को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। क्लास आपको अच्छी लगी तो लाइक करिए, कमेंट करिए दोस्तों, और ध्यान देना ऐसे ही क्लास के साथ फिर मिलेंगे आप लोगों से मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ। तो आज के लिए बस इतना ही, क्लास को यहीं पर विराम देते हैं दोस्तों। उम्मीद है आपको क्लास पसंद आई होगी। फिर मिलते हैं, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।